हेलो एवरीबन तूटे इस दो फाइनल सेशन ओफ ट्रीडिंग इनजोन एलिमेंट्री एंड एम हंडेड़ परसंट शूर कि अभी तक जो नाए शेशन आपने देखे हैं वो बहुत ही जादा इंफोर्मेटिव रहे होंगे एंड कुछ ना कुछ आपकी ट्रीडिंग में एन पोजिशन साइस सीखेंगे कि आपके कैपिटल के अकॉर्डिंग आपका रिस्क क्या होना चाहिए कैसे आप प्रॉपर आरार के साथ मतलब प्रॉपर रिवोर्ड रिशो के साथ ट्रेड कर सकते हैं वैसे सेशन को बहुत जादा इंट्रेक्शन की जरूत नहीं है क्योंकि कि अपने आप में इतना भैतरीन सेशन रहने वाला है थोड़ा लंबा सेशन चलेगा क्योंकि बहुत सारे इंट्रेस्टिंग इसमें बताये जाएंगे बहुत सारी बाते इसमें डिसकुस की जाएंगे कि कैसे आप अपने रिस्क मेनेजमेंट को फॉलो करें जो कि आपकी अफो लिए कि च्टैडिंग में आपके कैपीटल में एनास्मिन करें तो चली श्रू करते हैं आज-का session let's get started good evening everyone, can you please confirm my voices loud and clear thank you so much everyone for your confirmation सब्सक्राइब करने वाला हूं बट इस्टिल एडवांस में ठेंक्स लोट ओके आज की क्लास जो है काफी इंपोर्टेंट है जैसे कि मैंने आपको बताया रिस्क मेनेजमेंट क्लास है तो प्लीज आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आज की क्लास को बिल्कुल इस्मूथ ली चलने दें कि एक बार के लिए डिस्टब ना करें किसी भी टाइप से अगर कोई भी चीज में रिस्क मेरेजमेंट में एक्विटी कैस पर डिसकस कर रहा हूं तो ऐसा नहीं करें कि सर ऑप्शन में क्या करेंगे फ्यूचर में क्या करेंगे लिए वन बाई वन करके हम सब कुछ डिसकस करने वाले हैं तो बी एक गुड लिस्नर्स प्लीज इस ओके ऑलमुस्स अभी रिक्विस्ट कर्रें चैटां करने के लिए बट्स्तिल एक बार के लिए मैं चैट डिसेबल नहीं कर रहा हूं क्योंकि मैं expect कर रहा हूं कि आप लोग unnecessary खुद ही कोई question नहीं पोचेंगे जब तक class जो है smooth way में चल रही है first of all we will talk about the position size so for that we need to plan a trade अभी तक जो भी trade plan की है उसके उपर में नहीं कुछ new plan करते हैं कि पोजिशन साइज discuss करना है रिस्क मेनेजमेंट के लिए तो उसके लिए एक completely new trade setup plan करते हैं कि ताकि आप लोगों का एक रिविजन भी हो जाए कि बैसे क्रेड कैसे प्लैन करते हैं कि दिखिए आज weekly candle close हो चुकी है विकोज आज Friday था और फ्राइडे की दिन हमें पता है कि weekly candle close हो सकती है तो आज हो सकता कि हमें बहुत सारे WIT opportunities मिली हो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं टॉप गेनर देख सकते हैं जैसे यह टॉप लूजर है यहां पर टॉप गेनर हैं लिए अगर किसी में स्ट्रूंग मूव आई है वो सकता है कि पूरे के स्ट्रोंग मूव रही हो और एक वीज्व लिक ही एकक्सप्लॉजिव केंडल हमें मिल गई हो लाएक मिला तक्ते 2 और वाहिए हैं यह हमें कि यूप ल का चार्ट ओपन किया मैंव अरुन प्रीजोंटल लाइन रो करते हैं कुछ इस टाइप से करेंट मार्केट प्राइस को कंसीडर करते हुए लुक लिफ्ट डाउन करते हैं और एक सब्सक्राइब करते हैं यहां पर देखिए एक सब्सक्राइब है इसको लेगाउट कंसीडर कर सकते हैं लेगाउट से जस्ट पहले वन टू त्री फोर फाइप अल्मुस्ट फाइब बेस्केंडल हैं और एक है लेकिन अब हमने जब गार्वेज एरिया हम डिसकस कर रहे थे प्राइस का ओरिजन आइडेंटिफाई करने की कोशिस कर रहे थे तब हमें यह भी पता था कि बेस्केंडल अपन डाउन हो सकती है बट बैसिकली वह मूव कहां से आई है वो भी हमें बता है अगर एस पर रूल मार्किं सब्वाहर वू भी गलत नहीं है कि मतलब ये दोनों चीजें आपी के हम मितलब का उसके ही कि नेजिए का अ-ब जान कि जिसे हम लोकेशन बोलते हैं लोकेशन ऐइडेंटिफाई कर लिया अब लोकेशन के बाद में हमें क्या करना है ट्रेंड करना ट्रेंड से पहले ये को रिट्रेशमेंट वाली जो स्टेप है उसको हम smo किप करेंगे डिरेटी च्रेंट चक करेंगे कि करेंड जो है त्रणन क्ली अप्रेंड में है विकोस इस्टोक वैसे भी ओल टाइम हाही καद मिलेगा है अब हम जाते हैं फंट्वा साथी when I am अगिन करेंट मार्केट प्राइस को कंसिडर करते हुए अगर आप एक एक एक्साइटिंग अपमूव देखें एक ग्रीन एक्साइटिंग केंडल देखें तो वह आपको यहीं पर मिल रही है उससे जस्ट पहले 1,2,3,3 बेस केंडल भी हैं देखिए इन सब को बेस केंडल ही मान रहे हैं अगर इसमें बोड़ी पार्ट हलका सा ज्यादा भी 50% से तो हमें बता कि उससे कोई भी फरक नहीं पड़ेगा हम इन सब को बेस केंडल कंसिडर कर रहे हैं हमारे पास में जो पैटन है वह है रेली बेस बेस एंड रेली तो एक डिमांड जोन तो हो गया यह वाला अगर बात करें सेकंड डिमांड जोन की तो और डाउन आएंगे वह है यहां पर हमारे पास में काफी नेरो बेस केंडल है तो विक्टू विक्री मार्क कर लें एक डिमांड जोन है इसके ज़स्ट नीचे तो बैसिकली यहां पर थ्री डिमांड जोन हमें मिले हैं आपको क्या लगता है कि कौन सा डिमांड जोन लेना चाहिए ओके लेट में क्लियर वन बाई वन देखिए इस डिमांड जोन की बात करेंगे हैं यहां पर अर्जुन की पोजिशन जो है वह थोड़ी अग्रेशिव है क्योंकि स्रीकृष्ण का सपोर्ट डाउन साइड के अंदर में और अर्जुन की पोजिशन अग्रेशिव ए पिर हमें उससे क्या फर्ग पढ़ता है जब अर्जुन ओल्रेडी स्ट्रॉंग है यहां अगर 7 out of 7 level है क्यों है level fresh है लेस दिन 3 बेस केंडल है और बात करें strength की तो single leg out candle है बट विद गैप सेम कंडिशन सेकेंड के अंधर में सेकेंड डिमांड जोन भी 7 out of 7 है multiple leg out minimum base candle और completely fresh zone तो दोनों की दोनों ही 7 out of 7 है अब मैंने बताया आपको जब भी कोई ऐसी situation हो तो आप दोनों की दोनों trade कर सकते हैं इसमें भी कोई problem नहीं अग्रेसिव खेलने में भी है definitely यह level सबसे best है यह level सबसे best है कि यह level सबसे best है क्यों कि seven out of seven में भी देखेंगे थोड़ा सा difference है यहां पर base candle three है यहां पर base candle single है यहां पर back-to-back three candle है अगर सेम भी होता बिल्कूल सेम कोपी तो भी lower level best होता है भी को लोवर लेवल को स्रीकृष्णा का सपोर्ट है लोकेशन का सपोर्ट है तो लोवर लेवल जो हो सबसे best है बट इसका मतलब यह नहीं किस level को छोड़ दें देखें क्लोजिंग इस level की सबसे best है हमारे अर्जुन की position बहुत अच्छी है कि अब एक काम करते हैं कि आसपास का को डेली का सप्लाइज जोन अइडेंटिफाई करते हैं जो कि ब्रीच हो चुका हो यह एक सप्लाइज जोन है जो कि देखें टूट चुका है ब्रीच हो चुका इस लेगाउट केंडल ने इसको ब्रीच कर दिया यहां तक यह फ्रेस था बट यह अभी ब्रीच हो चुका और इसको ब्रीच करने के बाद में ही प्राइस अप जा रही है तो यह हो गया डेली का सप्लाइज जोन वापस से 125 मिनट पर आते हैं इस पिक्चर को थोड़ा सा गोर से देखें कि मैं क्या एक्स्प्लेंग करने की कोशिज कर रहा हूँ बैसिकली डेली का सप्लाइज जोन है यह वाला जहां पर लिखा हूँ है है होरिजॉंटल लाइन 10 एंड 11 डी यह है डेली का सप्लाइज जोन अब इस डेली के सप्लाइज जोन को ब्रीच किस ने किया है इस लोवर वाले डिमांड जोन में कि अगर यह अपर वाला डिमांड जोन 125 मिनट वाला अगर डाउन होता मतलब यहां क्या सपास होता तो यह भी सबसे बैस्ट होता एक रूल मैंने आपको बताया कि कोई भी डिमांड जोन किसी सप्लाइज जोन को ब्रीच करेगा तो वो डिमांड जोन पावर्फुल होगा मतलब यह मूफ इस टाइप से होती मतलब यह मुव कुस इस टैप से होती है तो फिर यह हमारा 125 पर यहां के आज-पास ही है डिमार्ड जौन को ब्रीज किया अब आज डियली का सप्प्लाइब थोड़ा सा हुअ अनदर में है मतलब लोवर 125 मिनिट के डिमांड जोन ने एक डेली के सप्लाइज जोन को बीच किया और जब भी कभी अग्रेसिव एंट्री लेने लेनी हो आपको कभी भी दो लेवल हो कंफ्यूजन हो कि अर्जुन काफी स्ट्रॉंग लग रहे हैं बट कंसीडर करें या ना करें तो यह वाला कंसेप्ट भी चेक कर लें इससे आपको बहुत ज्यादा हल्प मिलेगी ट्रेड लेने के अंदर में अगर इस्ट्रक्शर कुछ इस टाइब से होती तो यह लेवल भी सबसे बैस्ट होता है अभी बैस्ट है अभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है पर अभी इसने ब्रीश नहीं किया इसको अगर अगर सेलिंग प्रेशर ज्यादा है तो फिर यह तूट सकता अगर उतना ही सेलिंग प्रेशर ताब आता जब इस लेवल की क्लोजिंग इसके उपर होती है तो फिर तूटने की चंसिस बहुत कम होते हैं यह वापस से रिपीट कर रहा हूं जब भी कोई 125 मिनट का डिमांड जोन यह वाला डिमांड किसी डेली के सप्लाइज उनको ब्रीज करें आप देखेंगे डेली का सप्लाइज जोन डाउन साइड में रह गया मैं डेली वाली लाइने जो ही इनको हैलाइट कर देता हूं कि इनको मैं रेड़ कलर में ले रहा हूं अब हम आते हैं 125 मिनट पर आप देखेंगे इन रेड लाइन के ऊपर है यह डिमांड जोन अगर इन रेड लाइन के डाउन होता है फिर इसके बीच में होता तो यह बहुत पावरफुल होता फिर यह कहते हैं इसी 125 मिनट वाले डिमांड जोन ने डेली के सप्प्लाई जोन को ब्रीच किया है या फिर यह हो कि यह डिमांड जोन चाहिए यहीं कि नहीं रहे 125 वाला यह डेली का सप्लाई उपर होता थोड़ा सा मतलब कुछ इस टाइब से यह लाइने कुछ ऐसे होती तो हम यह कहते है कि इसने ब्रीच क देखते हैं फिर यह बेस्ट होगा कि अब अब यह ऐसी सिच्वेशन नहीं है अभी डेली का सप्लाई जोन यहां ना होके यहां पे हैं तो लोवर डिमांड जोन जो है 125 पर वह सबसे बैस्ट है अब आप देखेंगे कि एक डिमांड जोन और है डाउन साइड के अंदर में आपको मैं बताओं यह इससे भी बेस्ट यह इससे भी बेस्ट विकोज यहां पर आपको एक प्रॉपर लेगिन तो दिख गई है पर देखें इसके आज पास यह गार्बेज एरिया ही है यहां पर इसे गार्बेज एरिया नहीं है इस पूरी मूव का ओरिजन साइध यही है इस पूरी अप मूव का ओरिजन यही है ऐसे लेवल कभी भी हम ट्रेड करेंगे बेसिकली तो इन दोनों लेवल को मर्ज कर लेंगे लो टील में पढ़ेंगी यह चीज एंट्री हमारी कहां होगी कि आने वाली क्लासेज में आप पढ़ेंगे कि एंट्री को है हम थोड़ा सा और अग्रेसिव रखेंगे यहां पर जो मैंने आपको एक विंडू गैप का कंसर्ट बताया था तो यह एंट्री बैसिकली एंट्री और इस्टाप्लोस का जो सेट अप मैंने बताया यह सबसे बैस्ट है इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है तो बैसिकली यह होगी यूपियल के अंदर में एक डबलू आटी ट्रेड वीकली के लोकेशन को कंसिडर करते हुए अब देखिए यह वीकली का लोकेशन ओके यस मैंने चैट को डिसेबल कर दिया है विकोज लोग अन्नेससरी उन्हीं गहराई में जा रहे हैं कि प्लीज रिपीट विंडोस गैप विंडोस गैप हमने डिसकस नहीं किया है वो आने की एडवांस एंट्री मतलब ऊपर से ही चली जाए तो आप लोग उनको अभी से नोटिस करना स्टार्ट करें और फिर जब हम वह चीज बढ़ें डिसकस करें तो आपको पता चले कि हां क्यूं उस टाइम एंट्री ऊपर से ही चली गई थी प्राइस क्यूं हमारी प्रॉक् कि अब देखिए एक किस और मैं explain करता हूं पहले तो एक ट्रेड एक्स प्लेइन करते हैं डिर्क्ली नवर ट्रेड एक्सप्लेइन करता हूं कर रहा हूं जिन से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और साइद ऑल्ली स्टुडेंट अगर यह रिकोर्डिंग देखेंगे तो उन्हें भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा अभी आज कल क्या हो रहा है कि जैसे मैंने आपको ब पे जाएं कि यस देखे डिमांड जोन है और यह वही स्ट्रक्चर है जिसकी हम बात कर रहे थे कि बाइंग डिस्ट्रिब्यूट हो रहे हैं बेस बेस केंडल के तुरू गैप आप के साथ में प्राइस अप जा रही है प्रॉपर लेग आउट नहीं है बट इस्टिल यह प्र अब प्राइस आई है यहां पर बोटम पर तो यह यहां से बायो को चलना चाहिए अब मैं इसमें कैसे सोचता हूं कि यह उन लोगों ने सोचा जिन्होंने बायो कौन को अभी रेसेंट्ली देखना स्टार्ट किया और उनको एक एजी ट्रेड देखते ही है यह करेंट मार्किट प्राइस विकली के ऊपर में तो या फिर वीकली इंकम बहुत होगे डिरेक्ली मंतली पे चलते हैं इस पहर इस यह करेंट मार्किट प्राइस मंतली पे कि नियरे स्प्रेस्ट डिमांड जोन यहीं होगा अगर बात करें सप्लाइज उनकी तो कुछ यहां पर देखिए यह चाहे दिखने में आपको बेस केंडल हो बट हमें पता है कि यहां से अगरे एक सेलिंग प्रेशर है तो ऐसे लेवल को हम लोकेशन पर कंसीडर कर सकते हैं कि ओके तो यह है डिमांड जोन मंतली पर यह है सप्लाइज जोन मंतली टाइम फ्रेम की उपर में यह करेंट मार्किट पाइस कि अगर डेली पर करेंड मार्किट प्राइस को देखें तो क्वालिटी का डिमांड जोन कहां पर हैं यहां तक तो देखें कुछ नहीं मिल रहा गार्वेज यहां अगर एक सब्सक्राइब करें यहां तक तो हमें पता कि यहां तक भी कुछ नहीं मिल रहा यह जो कुछ भी था गार्वेज एरिया डिस्ट्रिब्यूशन वह चल चुका है यहां पर इतना स्ट्रोंग नहीं कि देखते के साथ ही ऐसा मन करें कि यह चेड़ ले लें इस सेटप को ध्य प्रोपर बेस केंडल नहीं है साथ अब इस मूब को थोड़ी ने इग्नौर कर सकते कि प्रोपर बेस केंडल नहीं है एक अच्छे मूब भी दिख रही है यहां पर है थो चांब है तो जो दिमांड जोन क्या फरक पड़ जाता कि यहां पर जो घ्रीन एकसेटिं केंडल आपको दिख रही है इसकी क्लोजिंग थोड़ी सी अप हो जाती है लोजिंग थोड़ी सी डाउन हो जाती या फिर ओपनीं थोड़ी सी हो जाती तो by default यह बेसकेंडल बन जाती है बट एनिवे कभी भी आपको डैली पे ऐसे confusion हो कि इसको consider करें या ना करें तो आप क्या करें वीकली पे चले जाएं कि आप देखेंगे कि यह जो वीकली की पिक्चर है यह जो वीकली का डिमांड जोन है यह वाला यह तो एक प्रॉपर सेट अप है इसमें तो कोई भी कमी नहीं है रेली बेस रेली स्टक्चर इसी में है वो डैली वाला कि वहां पे हमें एक रेंज नेरो मिलेगी अ कि नेरो रेंज के नदर में हम ट्रेड कर सके इसलिए हम ड्रेली की उपर में अब जाते हैं पैट ऑब ही है वह ड्रेल्व में कभी ऐसा ना हो ड्रेक्टड लिख प scrambled कि अ कि विकली की भी तो रेंज नेरो ही है अगर आप डिरेक्ली यहां एंट्री ले तो क्या प्रॉब्लम है यह एंट्री और इसके नीचे स्टॉप लोस डेली पेजिक्यूशन देखना है वीकली तो उससे भी बड़ा टाइम फ्रेम हुआ नहीं तो वीकली तो और भी ज्यादा पावर्फुल होगा और जब रेंज नेरो मिल रहे तो कभी-कभी हम कंसीडर कर सकते हैं कोई भी इस्यू नहीं है सिमी लड़ली 125 पे कभी ऐसा कंफ्यूजन है तो मैंने आपको बताया था एक दो एक्जामपल में हम डेरेक्ली डेली पे भी एंट्री रख सकते हैं डेबल लटी शेट के अंदर में बट रेंज नेरो होनी चीए ओवराल एक सेटप अच्छा होना चीए तो बैसिकली यह त कि वीकली टाइम फ्रेम पे हैं या फिर मंतली वाले डिमांड जोन को कंसिडर करते हैं क्या मैं ऐसा कह सकता हूं कि इस मंतली डिमांड जोन ने इससे पहले का यह था एरिया यह कंसुलिडेशन इसको खतम किया है इस वाले मंथली डिमांड जोन अगर वीकली पर मैं आपको इसकी पिक्चर दिखाऊं तो मैं यह कह सकता हूं इसी वीकली वाले डिमांड जोन ही कि यही वो पॉइंट है जिसने बायो कोन की क्लोजिंग ओल्टाइम हाई पे करवाई है इसी लेग आउट केंडल ने इससे पहले कभी बी ओल्टाइम हाई पे क्लोज नहीं हुआ है इसी डिमांड जोन प्राइस को ओल्टाइम हाई पे लेके जाए वो सबसे बैस्ट होंगे बट देखे इसमें एक बेस्ट और बताता हूं बेस्ट क्या बैस्ट यह है कि जब ये प्राइस ओल्टाइम हाई पे जाने की कोशिस कर रही थी एक बार के लिए डाउन आई मतल हाई पे ले जाने के लिए उस रोकेट को एक ब्रेक लेना पड़ा और फिर ओल्टाइम हाई पे लेकिए गई है बट उस पूरी मुव का ओरिजन जो है वो यहां से है इस वाले एरिया पे जो इस रैड और ग्रीन केंडल का बोटम आपको दिख रहा वहां पे है भले ही यह वीकली की पिक्चर बहुत अच्छी है कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है बट ओरिजन यहां पे है जो लोवर डिमांड जोन है चाहे यह 7 आउट उट उप 7 ना हो इसमें मल्टिपल बेस केंडल हो बहले ही बट मेरे अकोर्डिंगली इस डिमांड जोन से अच्छा कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं है और इस demand zone का stop loss जो आप देखेंगे monthly के digital line के downside में है यह सबसे best है अब मैं ऐसे में क्या करता हूं मैं ऐसे में क्या करता हूं कि जो weekly का demand zone है मैं always इस level पे cash की entry लेता हूं और मैं stop loss कभी भी यहां ना रखके stop loss तो मैं down ही रखूंगा और जो lower level है इस lower level के उपर मैं मैं लेता हूं options measured क्योंकि यह सबसे best है हो सकता है कि price इसको hit करें हलके सी अप जाए और फिर वही की वही कि consolidate हो जाए sideways हो जाए बट यह एक वह पोइंट है जहां पर entry line 337 यहां पर consolidation होने के chances बहुत कम होते हैं यहां से बहुत strong of move आती है कभी-कभी entry भी मिस हो जाती है बट option में ही तो मिस हुए नहीं कैस में तो हमने trade करी लिए कैस में तो हमने लेवल यही लिया कोई problem नहीं है कि बट ट्रस्ट में इस entry से अच्छा कुछ नहीं है यहां पर आपने ओरिजन को consider किया बहले ही यहां पर seven out of seven ना हो फोर बेस केंडल हो बट यह सबसे बेस्ट है क्योंकि यही इस पूरी अप्मूव का ओरिजन है और यहां पर अर्जुन की पॉजिशन देखें बिल्कुल बॉटम पर स्रीकुस्णा सबसे बेस्ट होते हैं ऐसे में कभी-कभी एंट्री मिस भी ओप्शन में बट कैस में नहीं होती है एक एक्जाम्पल और दिखाऊंगा आपको बील का जिसमें मेरी में एक एंट्र एम हैं और यहां नहीं कि अषित्ट मैं ऑप्शनस के अंदर में और में इस होने से आपको कोई भी लोस नहीं है जैसा कि मैंने को कल भी बताए था कि ए-ब टार्गेट कहां तक होना चीए बैसिक्लिए इस लेवल लेवल को लेए फिर इस लेवल को लेटारगेट कहां तक होना चीह ऊपोसिंग लेवल अप सप्लाई कि अपोसिंग लेवल अप सप्लाई कहां बन रहा विकली टाइम फ्रेम पर यहां पर तो यह होगा आपका ठार्गेट जो कि मोर देन 3-1 मिल रहा है इस वाली ट्रेड के अंदर में और 410 अगर हम डैली के उपर में प्लोट करें यहां पे तो आल्मोस्ट 4-1 के राउंट 3.66-1 काफी अच्छा अरार मिल आपको यहां पे अब मैं आपको बात बताओं जब इतनी अच्छी टॉप डाउन अप्रोच के इतनी बेस्ट ट्रेड निखाली है लोवर लेवल के उपर में कि कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है मंतली का प्रॉपर लोकेशन एजिकुशन प्रॉपर ली को इंसाइड कर रहे हैं ओल्टाइम हाई की उपर में लेके गया है यह डिमांड जून और ओल्टाइम हाई पे ले जाने वाली बिल्कुल उसी मूव को हमने कैप्शर किया तो मैं इस हल्के फुल के सप्लाइज जोन पे तो बुक यह नहीं करूंगा मैं बुक करूंगा डेरेक्टली इसी सप्लाइ जोन तो यही ट्रेड हो जाएगे 6-1 455 के उपर में और जो डेली वाली जो ट्रेड है वह हो जाएगी अल्मॉस्ट अगेन 6-1 तो दोनों ट्रेड के अंदर में बहुत अच्छा अरार मिल गया है क्यों क्योंकि यह एक नॉर्मल सप्लाइज जोन है इस पे तब बुक करते जब हमारा डिमांड जोन नॉर्मल होता बट दिमांड जोन जब इतना हाई प्रॉबैलिटी है जिसके अंदर में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं लग रही है सब कुछ बैस्ट से बैस्ट है तो फिर यह बैस्ट्रेड सेट अप है इन चीजों को छोटी-छोटी चीजों को कंसिडर करेंगे तो एक बहुत अच्छा आरार मिलेगा आरार की क्या इंपोर्टेंस है वह अभी आपको समझ में आ जाएगा थोड़ी देर के अंदर में ही तो हमने क्या किया इस ओरिजन को दोनों को कंसिडर कर लिए अपर लेवल पर कैस की ट्रेड ले रहे हैं लोवर लेवल के उपर में हम ऑप्शन की ट्रेड में तो यह सब चीज़ें बहुत ज्यादा मैटर करती हैं क्योंकि वहां पे तो टॉटल लोसी टाइम डिके कहा अगर आप ऑप्शन बाई कर रहें तो तो आप आप जो भी लेवल ट्रेड करें मेक शोर कि वहां से एक अच्छी मूव आए और वह भी इमेड़ेटली आए एज सुन आज पोसिबल वहां पर आप ज्यादा वेट नहीं कर सकते एक प्राइस सेक्षन और समझाता हूं मतलब इन ट्रेड से हटके यह तो वो ट्रेड हैं जो अभी मिलने वाली है कि वोल्टास कि ध्यान से देखें यह एक वीकली का डिमांड जोन था हमारे पास में अभी चल चुका है टेस्टेड है बट टेस्टेड से पहले की बात बता रहा हूं कि बैसिकली हुआ क्या था उस टाइम पे यह हो गया डिमांड जोन अब यह फ्रेश दिख रहा आपको प्राइस इसमें आई अगर यहां तक हम चेक कर रहे होते हैं वीकली इंकम ट्रेड आइडेंटिफाई करनी होती डिमांड जोन है सप्लाइज जोन नहीं है वोल्टास में विकोज ओल्टाइम हाई की उपर में है और का चाहि में मुचाहण गत्रेड में अगर चेक करें इस ही गेंडल से पहले में मतलब एक लाइन कर लेते हैं यह फ्रेट पर अंधर में चैक करना अब अब हम आते हैं डेली पे जब प्राइस यहां पर आ रही है ट्रेंड अब तो है कोई प्रॉब्लम नहीं लगए ट्रेंड के अंदर में अच्छा खासा आप दिख रहा बट थोड़ा-थोड़ा साइडवेस टाइप से भी हो रहा है हलका सा साइडवेस भी लग रहा है और एडवन्स ट्रेंड अनलीचिस में जब आप आईएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि इसका ट्रेंड जो है बैसिकली साइडवेस टाइप से ही है कुछ अब मैं आपको बताओं मैं इन दोनों केंडल की गैप को कंसिडर करते हैं मतलब यह ग्रीन केंडल है यह ग्रीन केंडल है इसको कंसिडर करते वे भी देख लेता हूं कि बैसिकली इन दोनों के बीच में भी लोवर टाइम फ्रेम पे कोई लेवल होगा क्यों यह केंडल यह साइड में ओपन हुई है मतलब इस एरिया में पॉसिबल हैने कि स्मोलर टाइम फ्रेम पे कुछ मिनिट कुछ सेकेंड कुछ आर कुछ दे के लिए एक फाइट चली हो कि पॉसिबल है ऐसा कि फाइट चली हो कि अब यह पुराना प्राइस अक्षन है आप देखेंगे एक तो डिमांड जोन है यहां पर जो मैं डेली केंडल का गैब बता रहा था आपको प्रॉपर्ली कोइंसेड कर रहा है यह भी बट ओरिजन है यहां पर प्राइस का मतलब एक डिमांड जोन यहां पर अगर मैं इसकी बात करूं तो इस वाले डिमांड जोन से भी प्राइस आई कि अप गई है बट ओरिजन था यह वाला डिमांड जोन प्राइस का कि बिल्कुल मेडम मेडल के अंदर में मतलब लोकेशन एक्जीकुशन प्रॉपर्ली कोइंसाइड कर रहें कोई भी प्रॉब्लम नहीं भले ही सिक्स आउट ओप सेवन हो बट यह सबसे बैस्ट है क्योंकि यह एक प्राइस का ओरिजन है जहां से यह कंप्लीट अपमोव कंप तो डैली का सप्लाइज जोन ही टार्गेट होगा अब मतलब प्राइस में देखे इस केंडल के थू एंट्री मिली आपको तो यह है डैली का सप्लाइज जोन तो यह होना चाहिए आपका टार्गेट है अब 125 मिनट की पिक्चर पर हम वापस से आये उससे पहले आप एक चीज़ को नोटिस करें एक बार के लिए वर्टिकल लाइन डिलिट कर रहा हूं कि इस वाले सप्लाइज जोन रेली बेस ड्रोप ने इस दिमांड जोन को ब्रीज किया और इसके नीचे क्लोजिंग दी अच्छा का सप्लाइज जोन दिख रहा है एनिवेज हमें ट्रेड तो नहीं करने इसके उपर में वह तो एक बाद का टोपिक है बड़ टार्गेट बुक करने के लिए तो क्वालिटी का सप्लाइज जोन हम इसे रखेंगे रखेंगे इससे उपर का टार्गेट एक बार के यहां पर आप देखेंगे कि जैसे यह प्राइस ने एंट्री दी 918 के लेवल पर इस बेस कंडल के तुरू एंट्री मिलने के बाद में प्राइस अप्षा रही है टार्गेट तो मिला है पूराँ देखें यहां तक टार्गेट मिलने से पहले वह चीजे मैं आपको बताता हूं अगर टार्गेट की बात करें तो यह है इसका टार्गेट जो की हमें मिल गया अप्रॉक्सिमेटली मोर देन ठ्री स्टूवश दू बन रहा कुछ ड्रोब्बै का सपोर्ट है अब डेली पे कुछ एक पिक्चर दिखाता हूं आपको नोटिस करें उन पिक्चर्स को इस स्केंडल के थुरू हमें एंट्री मिली है एंट्री मिलने के बाद में कि यह बना एक दिमांड जोन मिली एक नया डिमांड जोन में इस दिमांड जौन 맞아 की क्ञोजिंघ अच्छी है अष्ट को कि ना इस लेन के उपर में क्लोजंग है Drew मिली और इस दिमांड जोन से अच्छी कासी चल भी गई हुआ अब आप देखेंगे कि एक नए दिमांट जोन बनाग इसके भी अच्छा इस्के उपर है क्लोजी अच्छी यह है यह सपलाई जोन भी तो टार्गेट के लिए पावर वूंट था क्योंकि इसकी भी तो अच्छी दी हुआ क्या यह इस अप्लाइज जोन भी चल गया प्राइस अच्छी खासी गैप अपन हुई बट इसको भीज नहीं कर पाई इस सब्सक्राइज ऑने के बाद में सीधा इस डिमांड जोन में आई कल ही और यह आज की केंडल यह डिमांड जोन फिर से काम कर रहा हूं और इस बार क्या पता इसको ब्रीज करते हुए प्राइस जो है यहां तक चली जाए मतलब यह जो टोटल पिक्चर में आपको बता रहा हूं यह पहले से फिक्स थी कि ऐसा ऐसा होना है मतलब जैसे प्राइस यहां पर आई 125 मिनट का डिमांड जोन बनने लग गया मुझे कंफर्म हो गया था कि ऐसा ऐसा होने वाला है यहां से प्राइस चलने वाली है कि यहां पर तो ट्रेंड लाइन से भी उपर निकल गई प्राइस अ हाण हसा हाण हो व्रइब के एफ से हिट किया उसकी वज़े से नहीं चले वीक लीमांड जोन को हिट किया अच्छा डिमांड जोन प्राइस में बाद में डिली की क्लोजिंग देखिया आप निकशिंघिए आप बिक यह भी काम कर रहा है यह जोन भी काम कर रहा प्राइस में और आज यहां पर इस वाले डेली के डिमांड जोन पर कि बहुत अच्छा 125 मिनट का लेवल था कल इसके अदर में प्राइस आई और आज सुबह यहां आज जाने लगी और प्राइस यहां तक गई है इस एरिया तक क्या पता यहां पर उसकी वज़े से थोड़ी सी प्रॉफिट बोगिंग आ गई कि क्या पता बेस्केंडल बनके दोबारा सिस्टे ऊपर चली जाए प्राइस उस डेली के सप्लाइज जोन में देखे 125 मिनट पर भी सप्लाइज जोन है एनिवे डेली का ही इतना स्ट्रॉंग दिख रहा हमें तो वहां पर अब देखिए एक लेवल और था 125 मिनट पर रेली बेस रेली यह नहीं चला क्यों डिफ्रेंट समझी अग्रेसिव और फिर कंजर्वेटिव में यह लेवल कब चलता यह लेवल तब चलता कि अगर इसकी क्लोजिंग यह प्राइस यहां से जाके फिर डाउन आती तो हम कहते हैं इसकी क्लोजिंग बहुत अच्छी है अगर कुछ इस टाइप से एक्शन हुआ होता तो फिर यह भी काम करता है इसके स्टोपलोस होने की चांसे बहुत कम है क्योंकि प्राइस ओवराल वीकली की स्टक्चर से रियक्ट होके आ रही है बट यह डेली का सप्लाई पाउरफूल था आज पास के जो डिमांड जोन होंगे ने स्मोलर टाइम फ्रेम की चाहें आपका फाइप मिनट का कित्ता अब अच्छा डिमांड जोन क्यों ना सवन आउट उप सवन वह भी स्टोपलोस हो सकता है यहां पर आपको यह सोचे कि यहां पर डियाटी ट्रेड भी तो आइडेंटिफाई कर सकते इस लोकेशन को कंसिडर करते हुए ड्रोबेस रेली को यस देख लीजी अगर कोई आप अपनी मर्जी से उससे ना निकाले कि 15 पे नहीं मिला 14 मिनट ट्राइक लें 16 मिनट ट्राइक कर लें क्या पता कैंडल इधर उदर एड़स्ट होके कोई डिमांड जोन मिल जाए नहीं ऐसा नहीं करना अगर नहीं मिला तो छोड़ दें कि डियाइटी टेड नहीं मिली तो क् डिया उपे टरूँगा मैं आपको बता हुआ मैं यहाँ पर भी ट्रेड लिये मैप को बतां मेने आज यहाँ पर आकर यह जाकर रुकेगी जब यह लुक्त कि यप प्रेशर को कंटिन्य दिखाना Vive वापस से reports को कन सोचेँगे कि ये तो आने वाला उपर जब इतना क्वालिटी का सप्लाई जोन है बहुत ज़्यादा चांसे हैं कि वहां से प्राइस टाउन आए और यही हुआ तो मतलब यह पिक्चर जब मैं आखों के सामने से देख रहा हूं 125 मिनट वाले लेवल को मैं प्रॉपरली ट्रेड कर रहा हूं तो यह कोई भी मुव मैं मिस नहीं करूँ किसी भी टाइप से मैं बिना लोकेशन बिना एक्जिक्यूशन बिना किसी भी चीज़ के 125 मिनट पर डिरेक्टली भी ट्रेड करता हूं लोग तुक्के से 55 मिनट के लेवल पर स्कलपिंग कर देन एां मेरे लिए यही स्कलपिंग आय है या उद्सू क्यों कि आप हैं ऐसी हर स्टॉक में पता रही दिन भर कितनी स्टॉक ट्रेड मिलती हैं और हां उन हर ट्रेड को मैं recommend करना जरूरी नहीं समझता क्योंकि छोटी-छोटी ट्रेड होती है चोटी-छोटी मुव होती है उन में अब हम आते हैं वापस से हमारे टोपिक के उपर मतलब यह ट्रेड होगी और भी कुछ एक मैं ट्रेड डिसकस करूँ है बट वो लास्ट में हम डिसकस करेंगे और भी कुछ एक सेटप है जो मुझे आप लोगों को समझाने जिन से आपको एक एडवांस अप्रोच मिलेगी औ हम बात करें थे पोजिशन और कि हमें पूजिशन साइज कैसे लेनी मतलब को लेवल तो मिल गया अब बेसिकले उसके ऊपर में कैसे लें कौंटिटी कैसे लें कैसे डिसाइड करें कि कि इसी लेवल को मान लेते हैं कि जैसे माल लेते हैं इस वाले लेवल को एक बार के लिए कि यह लेवल था कि जैट में डिलेट एंट्री लाइंग कि यह है एंट्री और यह है स्ट्रोप्लोस कि 10 रुपीज का स्ट्रोप्लोस मान के चलते हैं अभी तक आप लोग रैंडम ली क्या कर रहे थे कि कोई भी स्टोक मिला कोई भी क्वांटिटी है अगर इस टोक काफी बड़ा है 1000 की रेंज में तो हो सकता 50 क्वांटिटी लेते हों अगर कोई स्टोक सो रुपए का है 100 रुपीज का तो हो सकता आप उसकी 100 200 500 क्वांटिटी बाई करते हों मतलब हमने खुदी एक रेंज बना रखिए कि जो स्टोक 100 रुपीज के आसपास के हैं उनकी हम 500 क्वांटिटी ले ले जो स्टोक 500 रुपीज के आसपास के हैं उनकी हम 100 क्वांटिटी ले ले और जो स्टोक 1000 के आसपास के साध उनकी आप 50 क्वांटिटी लेते हों चुणा जल aí हो मैं आपने एक ऐसी भूदी बना रखी हो गी क्योंकि है एक 9 tria बैसिकली आसे रेंज बना खिना के रखता कर अब किसकी काम कैसे करती है यह चीजे ऐसा ना करें कि आउग्स से थोड़ा चीज जो क्यूं कि अगर आपने ऐसा किया तो क्या होगा माल लिजी आपने यहां पे लिए 100 ट्रेड 100 इस्टोक बाई किये वोल्टास के और आपका स्टॉप लोस हीट हो गया आपको 1000 का लोस लगेगा क्योंकि 100 शेर इंटू में 10 पॉइंट डाउन आजाना 1000 का लोस लग गया कि अभी आपने कोई भी दूसरा इस्टोक लिया एक्सवाइजेट जो कि 1000 के आज सपासी ट्रेड कर रहा है उसकी आप यही क्वांट्रेटी लेंगे अगर इसकी अंड्रेड ले रहे हैं तो उसकी भी आप हंड्रेड लेंगे अगर उसमें गलती से स्टोप लोस कुछ बढ़ा होगा इस टाइप से 20 रुपीज का तो उसमें आपको 2000 का लोस लग जाएगा ना और इसी में हम यह कहें कि कोई दूसरा लेवल है नदर लेवल जिसका स्टोप लोस यहां तक का है तो आपको 2000 का लोस लग जाएगा अब मानके चलिए कि एक ट्रेड तो आपकी चली और एक इस्टोप लोस हो गई एक टार्गेट एक इस्टोप लोस हिट और एक बार के लिए डबल टार्गेट ना मानके वन इस्टोवन मानके चलते हैं 10 रूपीज क दैनुपीज का टारगेट और अगर स्थाप्लस 20 रूपीज का है तो टार्गेट भी 20 रूपीज ऐसा मानते। कि कुछ इस ताइब से हैं कि इसकiant हम डूबल रखने वाले हैं बट एक एक्जाम्पल समझा रहा हूं आपको कुछ ऐसी विक्चर है टैन रूपीज का एसल टैन रूपीज का टार्गेट और लेट सपोज यह ट्रेड जो है आपको प्रॉफिट दे के चली गई आपने इसमें प्रॉफिट बुक कर लिया 1000 का प्रॉफिट हुआ इसकता हो मिल्त में ही या फिर सिमिलर को स्टोंग है जो 1000 की रेंज में ट्रेड कर रहा हैं उसमें आपको दूसरी ट्रेड मिलती है जिसमें 20 रूपीज害 हैं जासल है है और माल लिजिए कि यह वाली जो ट्रेड है वह आपकी स्टोप लोश हो गई तो आपको 2000 का लोश हो गया मतलब आपकी एक्यूरेसी रही 5050 हो गई हो गई है बट इस्टिल आप अभी भी 1000 के नेट लोश में 1000 का प्रोफिट हुआ था 2000 का लोश हो गया तो 1000 का नेट लोश यह अप्रोच बिल्कुल भी सही नहीं है तो बैसिकली हम कुछ इस टाइप से कशच्य करें कि हम जटी साइड कर लें उससे ज्यादा लौश होई नहीं पर छाहें इस टॉप रूपी którą का हो चाहें fonny का फयको एक बार जो हमने लोश डिसाइड कलिया उससे ज्यादा नहीं होना चाइए है तो कुछ इस टाइप से प्लैन करते हैं पोजीशन साइज को समझते हैं पोजीशन साइज को समझने के लिए अब सबसे पहले डिसाइड होगा आपका रीटल जो कि आपको पता है कि कितना है कि मैं एक बार मान के चल रहा हूं वन लेक क्यों वन लेक रुपीज के पिटल है हमारा कि अब पोजीशन साइज निकाले उससे पहले मैं आपको बता दूँ डिसाइड होगा रिस्क पर ट्रेड इन टम्स ओ परसेंटेज कि यह जो रिस्क पर ट्रेड है यह बिगिनर के लिए ओल्वेज होता वन परसेंट के पिटल का टोटल के पिटल का वन परसेंट अगर आप थोड़े से इंट्रमीडियेट हैं काफी टाइम हो गया तो आप इसे 1.5 करेंगे थोड़े से भी आपको और ज्यादा टाइम हो गया हो गया है थोड़ी प्रो स्टेप पे आ चुके हैं तो आप इसे 2 परसेंट कर देंगे कुछ लोग 2.5 परसेंट 3 परसेंट भी रखते हैं जो एडवांस हो जाते हैं बट आज के लिए हम फिगर लेने वाले हैं 1 परसेंट से लेकि 2 परसेंट 3 फिगर पर बात करेंगे 1 पर बेद चुछ थाट रूपीज के एसल से ले सकते हैं अगर आपका केपिटल 50 के हैं तो आपका रिस्क्पर चेड हो जाएगा 500 क्योंकि फिप्टी त्याश्ट का वन परसेंट होता है 500 अगर 20 के है तो 200 के हैं तो 100 अगर 10 lakh है तो 10,000 मतलब है मतलब टोटल केपिटल का वन परसंट रिस्कपर्टेड अब इसके बाद में हम बात करते हैं कॉआंटिटी कैसे कैलकुलेट करते हैं है का कॉंटिति का फॉर्मूला ये है रिस्कपर ट्रेड divided by entry minus stop loss मतलब entry और stop loss के बीच का जो difference है वो point अब ऐसा नहीं कि entry और stop loss को आपको calculate करना पड़ेगा कि entry कहां ती stop loss कहां और उसके के बीच का difference किया है तो ऐसी कोई problem नहीं आईगी तो देखिया रिस्क पर ट्रेड तो आपका fix हो चुका है जो भी आपका केपीटल होगा आज ही fix हो जाएगा तो उसके अकोर्डिंगली यहां पर अगर केपीटल वन लेक हुआ तो 1,000 कि and divided by entry-stop loss अब entry-stop loss हर केस में अलग-अलग होंगी तो यहां तक तो फोर्मूला सेम हो गया अब entry-stop loss का difference अगर entry और stop loss का difference जो है हम जो मान के चल रहे थे लोजिकली अगर 10 रुपीज माने राउंड फिगर में लिया है मैंने 10 रुपीज अगर इस्टोपलोस हलका सा वाइड होके 11 होता तो 11 ही लेंगे आप एक बार कैल्कुलेशन एजी रखने के लिए मैंने 10 रुपीज के राउंड कंसिडर किया अब क्या होगा एंट्री और इस्टोपलोस का डिफरेंस आपके सामने कैल्कुलेटेड है 10 रुपीज 80 पैसा राउंड फिगर में मानते हैं 10 रुपीज तो 10 से आपको डिवाइड करना है 1,000 को अब जैसे ही 1,000 को 10 से डिवाइड करेंगे क्वांटिटी सजेस्ट होंगी 100 तो आपको वोल्टास की 100 क्वांटिटी बाई करनी है अगर मैं यह कहूं कि वोल्टास के अंदर में इस्टोपलोस जो है वो है 20 रुपीज का तो 1,000 डिवाइड बाई 20 क्वांटिटी सजेस्ट हुई 50 आपको 50 क्वांटिटी बाई करनी है अगर मैं यह कहूं कि वोल्टास में इस्टोपलोस यहां तक का है लाट सपोस तो इस्टोपलोस वो 37 पॉइंट का तो 1,000 डिवाइड बाई 37 आपको लेने 27 स्टोपलोस के क्योंकि 27 क्वांटिटी आप लेते हैं अब इसको आप रिवर्स भी कर सकते हैं कैल्कुलेशन को 27 इन्टू में 37 वही 1,000 के आसपास का फिगर तो मतलब चाहे स्टोपलोस कितना भी बड़ा क्यों नहों कितना भी छोटा क्यों नहों आपका रिस्क पर ट्रेड जो है जो आपने डिसाइड कर लिया वही रहेगा उससे ज्यादा अक्सीड होगा ही नहीं अगर आपका इस्ट 1,000 divided by 5 that means 200 quantity तो इस टाइप से आज से आप लोगों को quantity calculate करनी है रेंडम ली नहीं लेना कि 100 शेर लेने 200 शेर लेने तो आप यहां पर टार्गेट देखें 21 रुपीज का तो 21 इंटू में 100 कर लिजिए डैट इस 2100 21 इंटू में 100 कि 2100 अगर आपका यह सेट अप बहुत अच्छा हो रहा आपको टार्गेट अलाउड यहां तक हो रहा है तो टार्गेट है 44 रुपीज का कि 44 इंटू में 100 कि 6400 का प्रॉफीट लोज अभी वही है अगर टार्गेट डाइबल रखा तो भी लोज वही है और टार्गेट फूर टाइम रखा तो भी लोज वही है बस हमारा प्रॉफीड बढ़ गया यह है रिस्क रिप्ड रेश्यो की इंपोरेंस तो आपका उतना ही आपका प्रॉफिट ज्यादा होगा अगर मैं यह कहूं कि टार्गेट यहां तक का है तो देखिए यहां पर 61 रुपीज का है तो अभी भी हंड्रेड ही लेनी है आपको तो हंड्रेड इन्टू आपको अब यह टार्गेट आपको बता हम अपनी मर्जी से डिसाइड नहीं कर सकते हैं कि यहां रख दें यहां रख दें यहां रख दें यह डिसाइड होता है कि हमारा ट्रेड सेट अप कैसा है ओपोजिंग लवल अप सप्लाई कहां पर है इंट्रमीडियर टाइम फ्रेम कि आप अपनी मर्जी से डिसाइड नहीं कर सकते हैं इसलिए मैं बोलता हूं कि बैस से बैस टैड़ सेटप प्लैन करें जिसमें एक अच्छा आरार हो एक अच्छा टार्गेट मिले एक्सेस बैंक का देखा होगा आपने कितनी अच्छी ट्रेड थी अभी बायो कोन की डिस बिगिनर जो कोमन मिस्टेक करते हैं वह मैं आपको बताता हूं कि बिगिनर क्या करते हैं कि ऐसल हिट होने पर एक एक जिट नहीं होना कि कि आपने यहां पे एक बार के लिए डबल टार्गेट मान लेते हैं वापस से कि 100 शेर बाई कर लिए वर्ल टास के 1000 का लोस होगा 100 शेर से 10 रुपीज के एसल पर प्राइस यहां से डाउन आई आप कैसल हो गया आप सोच रहे हैं कि यहां से चल जाएगा इस वाले एरिया से और डाउन नहीं अभी लोस हो गया 2200 आप सोचेंगे इस वाले बोटम से तो चलना ही चलना चाहिए यह तो काफी अच्छा आपने यहां कर दिया अगर यहां तक आएगी तो 3600 का लोस दिखाएगा और वही प्राइस आप यह सोचें कि यह तो काफी अच्छा एरिया था यहां पर ले ले तो 5600 आप कंटिनूसली अपने लोस को बढ़ाते जारे अन्नेसेसरी और कुछ लोग तो एक काम और करते हैं में वाइल एवरेज और करते जाते हैं यहां पर भी आवरेज कर लेते है यहां पर भी यहां पर भी तो हो सकता उनको तो 10,000 या फिर 15,000 क्लोस दिख रहा हूं यह common mistake है जो beginner करते हैं मैं चाहता हूं आप लोग ना करें जो इस्टोपलोस है बस वही स्टोपलोस एक मिस्टेक क्या होती है लोग क्या करते हैं एंट्री लाइन यहां पर है ड्रो कर रखे बट लेंगे नहीं एंट्री लाइन में एंट्री नहीं लेते हैं वह सोचते हैं कि पहले चेक करेंगे प्राइस चल रही है या नहीं चल रही वेट करते हैं और जैसे प्राइस उनको चलती भी दिखती है ने कि यह ग्रीन केंडल बनी वह जाके लेते हैं यहां जाके कि अभी तो चलने लगी प्राइस अब देखिए आपका जो टार्गेट डबल था ना उसको आपने डबल छोड़ी हाप का भी हाप कर दिया पॉइंट फाइब सिक्स मतलब अगर आपको लोस हो रहा ने इस बार को आंट्रिटी के अकॉर्डिंग ली तो 2000 का हो रहा है और प्र बहुत बार करते हैं कि इस एंट्री लाइन को अपने अकॉर्डिंग ली मोडिफाई करते रहते हैं रूल सुन लिजिए रूल यह है कि एंट्री और स्टॉप लोस में मोडिफिकेशन एंट्री लेने से पहले एंट्री मिलने से पहले ही अलाउड हैं एंट्री मिलने के बा और फिर आप यह देख लेना कि target यहां तक ने इसका double होना चाहिए अब target यहां तक और अगर यहां तक का नहीं मिल रहा तो trade को फिर अब छोड़ दे़ें और अगर आप यह मानके चलने कि नहीं हम entry पर ही entry ले लेंगे कोई भी इसू नहीं है कि तार्गेट को डबल लेते हैं वापस से कि हम एंट्री ले ले लेंगे कि एंट्री मिलने के बाद में स्टोपलोस मोडिफाई नहीं होना चाहिए कि मोडिफाई करें आप आपको लग रहा कि प्राइस यहां तक आ सकती तो पहले ही यहां रखें ना अब वन थाउजंड में 36 को डिवाइड करें पहले से आपको जो क्वांट्री डिसाइड हो रही 27 या 26 वो लें आप लेही क्यू रहे हैं अब अगर लोस हो औरने थो भी 1000 का ही होगा बट अगर 100 कौन्टरी ले लिए अभी आपने तो BLACK 3600 का होगा तो एंट्री के अंदर में या फिर स्टॉपलोस में मोडिफिकेसं एंट्री मिलने से पहले ही आलाउड है एंट्री मिलने के बाद में कोई modification नहीं होंगे तो make sure आप जो entry stop loss line रख रहे हैं वो सोच समझ के रखें जो changes करने हैं वो पहले ही कर लें बाद में नहीं करने आप लोगों गो अगर आपके entry मिस हो गई किसी भी वज़ा से आपने अलर्ट नहीं लगा रखा था हो सकता है और आपके entry मिस हो गई और जब आपने चेक किया तो entry यहां थी या फिर आपके सामने सामने मिस हो गई क्योंकि आप वेट कर रहे थे कि प्राइस चलेगी या नहीं चलेगी और जैसी ग्रीन केंडल बनते वे देखी आपको अंदर से पॉजिटिव वाइब साई और आपने सोचा कि एंट्री लें कि एंट्री मिस हो गई है एंट्री नहीं लेनी है आपकी एक गलती थी उस गलती को आपकी मिस्टेक को एड्मिट करें और मेक शूर कि वो दुबारा से मिस्टेक रिपिट ना हो कि इनीशली मुझे पता कि आप में से भी बहुत सारे लोग यह गलती करें इसलिए मैं फोर्स दे कि इस चीज़ को बार-बार एक्सप्लेंड कर रहा हूं कि यह गलती आप लोग ना करें ऐसी मिस्टेक्स होती हैं बिगिनर से जो चेंजेज करने थे पहले ही कर लें और अगर एंट्री मिस हो गई है तो छोड़ दें उस ट्रेड को दूसरी ट्रेड मिल जाएगी उसमें अपनी गलती माने और दूसरी ट्रेड पर मूव हो इसी को अन्नेसेसरी ट्रेड नहीं करना अब सुनों यह शुति इंपोरिय पार्ट फिर्ट उठेट ऑव Sum अब सुनिये most IMPORTANT पार्ट पारट थे क्लास मतलब सफ्ट तू थी लाइंस होगी भी जैसे तो हर क्लास में मैं एक ही लाइन बोलता हूं असी कोई जो मैं बोलता हूं सबसे most important है वो पूरी class की पट आज के बाईजिए लाइन होगी तो फ़र्स्टाइन आपंगी होते इसको द्हान से सुने काफे positive भुए एसल हिट होने पर एक्जिट नहीं करना कि यहां पर एसल हिट हो गए एक्जिट नहीं कर रहे हैं कि क्यों नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमें कहीं नहीं लगता है क्या पता प्राइस वापस से आज़े हमारे एरिया में हम कहीं नहीं यह सोच रहे हैं कि यहां से नहीं यहां से आ जाएगी यहां से नहीं यहां से आ जाएगी देखियों दोनों चीज हो सकती है आ भी सकती है नहीं भी हा सकती 50-50 परशन्स चांस है न क्योंकि अगर एसल हीट हो गए that means आप यह सोचेंगे कि यहां पर 3600 का लोस है यहां पर आपको 10,000 का लोस दिखेगा फिर 15,000 का फिर आपको लगेगा कि 10,000 के लोस पर मैं क्लियर कर दूँगा 5000 पर आपको ऐसा लग रहा था कि एक बार कोस्ट टू कोस्ट आजये मैं एक्जिट हो जाओंगा आप कोस्ट टू कोस्ट काई तो वेट कर रहे हैं अगर यह कोस्ट टू कोस्ट आ गई तो भी आपने कुछ भी गेन नहीं किया एक लोस ही तो बचाया अगर कोस्ट टू कोस्ट नहीं आई तो बहुत बड़ा लोस लेके गए और कोस्ट टू कोस्ट आगे तो लोस तो बचा लिया बट अब सुनिए दूसरे लोस यह आपकी हैबिट में आ जाएगा आप इस चीज़ के हैबिश्वल हो जाएगा और यह एक इतनी गलत इतनी बैड है कि आपको हर बार ऐसा लगेगा कि प्राइस तो अप आई ही जाती है कि क्यों ट्रेड को स्क्वाइर ओफ करें क्यों ऐसल ले अगर आप स्क्वाइर ओफ नहीं करेंगे एसल नहीं लेंगे यह सोचके कि प्राइस तो आप आई ही जाती है कि रमेंबर कभी प्राइस डाउ आप आएसे लोग जो ऐसी ट्रेडिंग करते हैं बहुत ज्यादा फ्रस्टेट अब ऐसी सिच्वेशन से कैसे डील करें अब आएगा वह इंपोर्टेंट पॉइंट जो में बता रहा था कि ऐसी सिच्वेशन से कैसे डील करें ऑब एक बार के लिए ये देखें प्रक्टिकल कि ये ट्रेड स्टब प्लोष हो गई है अब इसके कितने चांंसे हैं शिरफ और सिरस्फ to 50 50% 50% से ज्यादा नहीं है ऐसा नहीं कह सकते 60% चांट से अगर स्टोप लो सिट हो गई तो आप 50-50 चांट से हो सकता डाउन चली जाए हो सकता आप चली जाए तो ऐसे 50-50 की बैट क्यों खेलनी इससे बैटर तो यह नहीं कि कोई दूसरा लेवल इडेंटिफाई कीजिए किसी दूसरे स्टोक में जो सेवन आउट आप सेवन हो बैस्ट हो लोकेशन एग्जेकुशन प्रॉपर ली कोइंसाइड कर रहे हूं क्लॉजिंग अच्छी हो प्रॉपर लेगाउट हो एक ऐसा लेवल देखिए उसमें एटलिस्ट 80-90 परसंट तो प्रॉबैबिलिटी होगी कि वो चलेगा 80-90 परसंट तो आप शोर होंगे कि वो लेवल बहुत अच्छा है यह तो सिर्फ 50 परसंट का ही खेल रहे हैं अगर आ गया तो कोस्ट तो कोस् कि अल्टीमेटली बहुत बड़ा नुक्सान कर रहे हैं और अगर आपने दूसरी ट्रेड ली दूसरी ट्रेड ली वह आपका टार्गेट देगी लेट सब्सक्राइब इसमें 1000 का लोस हो था उसमें 2000 का प्रोफिट हो गया और आप कंप्लेट रिलक्स हैं वह अलग है कंप् कि तो जो मैंने पॉइंट बोलाना है इस पॉइंट को नोट्स बना ले रिकोर्डिंग देखके और अच्छे से समझ लें कि जब भी कभी ऐसा हो एसल हीट हुआ मतलब अब चांसे 50-50 तो क्यों 50-50 पे बैठकर एक नया लेवल ट्रेड करते हैं जिसके चांसे 80 परसंट हो वह आई थिंक ज्यादा बैटर आइडिया है मेरे कोडिंग लिए एसली तो हिट हुआ है उसमें प्रोब्लम ही क्या है एसल हिट होने में एसल हिट होते हैं कल मैंने आपको बता ऐसा कोई ट्रेडर ही नहीं है जिसके एसल हिट नहीं होते हुए रूल यह है जो मैंने आपको कल समझाया था कि आपकी ट्रेड हिस्ट्री के अंदर में ओवराल एक अच्छा प्रॉफिट दिखे एड़ दम मन्थ एंड क्वार्टर एंड या फिर एर एंड में और वह फिगर इतना अच्छा हो कि जिससे सबसे पहले आप लोग खुसो वह इ इंट्री आ गई उससे कुछ फ़रक नहीं पड़ेगा कि सर्टिफिकेट लेकर थोड़ी नहीं घूमना कहीं पर कि अब कुछ लोग क्या करते हैं इस रिस्क पर ट्रेड को वन परसंट से टैन परसंट और कर देते हैं कि टैन परसंट रिस्क पर ट्रेड लेंगे अगर आपने लिया तो वन थाउजन नहीं टैन थाउजन होगा और मान की चलिए बैक टू-बैक थ्री ट्रेड इस्टोप लोशिट अपका 30,000 का लोश वन लेक का केपिटल आगया 70,000 सैद आपके ट्रेड करने की हिमत ही नहां हो या फिर केपिटल कम पढ़ जए और साथ में जब इत्ता लोश हुआ है तो जल्दी से जल्दी रिकवर करने का मन करता है और जल्दी से जल्दे recover करने का मन करने का मतलब हम जंप करते हैं कि option लें जल्दी से recover हो कैसे recover नहीं होगा future लें जल्दी से recover हो ऐसे trading करने का मन करता है लेकिन 1% की accordingly 3 trade भी असलेट हुई still you have 97.000 और 97.000 से कोई भी capital में ज्यादा चिंज़ें नहीं हुए है अगर तरी टेड बैक टू बैक टार्गेट हुई नेक्स ट्री टार्गेट तो वापस से आप वन लेट थ्री थाउजंड पर पहुंच जाएंगे जो कि डबल टार्गेट के अकोर्डिंगली टू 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 वन के अकोर्डिंगली सिक्स थाउजंड का प्रोफिट होगा आपको थ्री ट्रेड में और आपको ज्यादा तकलिफ भी नहीं होगी जब 97 आया बट 70 के आने पर बहुत ज्यादा परेशान हो जाएंगे कि इतने परेशान हो सकते हैं कि फिर एक्विटी कैस को छोड़के उस केपिटल को रिकवर करने के चकर में फ्यूचर अडॉप्शन में तो डिरेक्ली सट्टे लगेंगे एक ट्रेड से रिकवर होगा दूसरी ट्रेड में वन लेक का वन लेक पूरा ही चला जाएगा कि और ऐसा हो सकता थ्री ट्रेड बैक्टूबैक। तो बैक हीट हो जाए मार्केट आपको फिवर में नहीं है सब कुछ अच्छा था बट हएय साल ही चैसा भी तो हो सकता ने कि आने वाली इक्लेर दाप हग तो बैक तार्गेट देए आपको रिमेंबर कभी भी सिंगल ट्रेड से डबल ट्रेड दो ट्रेड लेना तीन ट्रेड लेना पांस ट्रेड लेना इन ट्रेड से हम डिसाइड नहीं कर सकते कि हमारा ट्रेडिंग सेटप कैसा है हम जो रिसर्च हम जो सिस्टम आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि जो कुछ भी हम पढ़ रहे हैं वो कितना वेल्यूबल है कितना एफक्टिव है मिनीमम हंडेड लेने से ही पता चलता है कि कहां आपने गलती की और आपने गलती नहीं की तो कहां आपके सिस्टम में प्रॉब्लम है जो आपने पढ़ा है कहां उस स्टडी में प्रॉब्लम ह है आप कितने भी बुक पढ़ लीजिए हर एक बैस से बैस जो सक्सेस्फुल ट्रेडर उसने यही लिखा है कि अगर आप को इस ट्राटेजी को देखना चाहते हैं कि वह कितनी एफेक्टिव है चाहे डिमांड सप्लाई हो चाहे कुछ भी हो तो मिनीमम हंड्रेड लें फिर ड तर्गेट हो गई आप सचेंगे सबसे बैस्त है आप उस पर ज्यादा के पिटल लगाएंगे और बैक टू बैक अगली थ्री ट्रेड क्या फाइब यह सल हो सकती है फिर आप किसी थार्ड इस्ट्रेजिप पी जाएंगे फिर किसी फॉर्थ पी जाएंगे अगे ट्रस्ट म नहीं जो मैं पढ़ा रहा हूं डिमांड सप्लाई उससे बेस्ट कुछ भी नहीं है इसी में बने रहेंगे तो इसी में आप लोग अपने स्ट्रेंथ डेवलप करेंगे कि कहां पर मिस्टेक हो रही है और कैसे उनको सुधारा जाएं टू-3 ट्रेड इस्टोपलोस हिट होते के साथ ही कभी भी अपने ट्रेडिंग सिस्टम को चेंज ना करें कि मिनीमम हंड्रेड जरूर लें तब ही पता चलेगा कि आपकी स्ट्रेजी अच्छी है आप जो पढ़ा है वह अच्छा है या उसमें कोई प्रॉब्लम है या फिर आपके ट्रेड करने के तरीके में प्रॉब्लम है तो मिनीमम हंड्रेड आपको लेनी लेनी है तो बैसिकली इस टैप से काम करेंगी क्वांटिटी अब यह चाहिए कोई भी टाइम फ्रेम पे हो चाहिए डेली पे हो 125 75 15 मिनट कहीं पे भी क्यों ना हो अगर रेंज नेरो हुई तो आपको समझ में आ रहा प्रक्टिकली आपकी क्वांटिटी ज्यादा होंगी और रेंज अगर वाइड हुई तो एंट्री स्टोप लोस का डिफरेंस बढ़ेगा और उस डिफरेंस को मतल है लोंग की टेड़ेगा चाहे च्शोट की ट्रेड हो तो सब में अपलीकेबल होगा है कोि एब आपको मैं बताओ हर ट्रेड आप शोट नहीं कर सकते हैं Пон expanded ही इस्टोप से जिनको आप केरी फॉरवड कर सकते हैं WORK सारे stocks तो आप और केरी फोरवड तो किसी को भी नहीं कर सकते आप आज की ट्रेड को वाली को कल नहीं लेकि जा सकते कैस में उसके लिए option बसता सिरफ और सिरफ future या फिर लिए पूट्ट abortion तो फिर शू ट्रेड का क्या स्वाउजन लाइक अगर यही ट्रेड अगर हमें लेनी हो जैसे सब्सक्राइब कि अब लुगर में लेनी होती है यहांपर यहां पर यहांपर यहां पर कहीं पर मम आने ले यहां तक सिर्ब्ली लौ find कि तो फिर इन ट्रेड का क्या करें एक चाइटी डिट में तो प्रॉबलम नहीं क्योंकि वो तो सेम डे के लिए यह बट डॉबलॉएटी इम एटी तो ज्यादा टाइम के लिए चल सकती है ने तो उनके अंदर में तो केरी फोरवड ही नहीं हो पाएंगी यास वो केरी solution नहीं है कि हम हमारे एंड से क्या best कर सकते हैं वह मापको बताता हूं और उससे आपको solution मिल जाएगा कि फर्स्ट option तो आपको सबसे पहले यह दिखेगा कि अगर केरी फॉरवड करना तो फ्यूचर ले ले और जिन लोगों के पास में उतना पैसा नहीं है तो वह पूट ऑप्शन भाई करने की सोचेंगे दोनूं के सिस्ट को मैं समझा देता हूं अगर आपने फ्यूचर लिया कि राउंड फीगर में हम मान के चलते हैं जैसे वोल्टा से 1000 का इसका लोट साइज है एक बार केल्कुलेशन इजी रखने के लिए मान रहे हैं 16 रुपीज का अगर एसल हिट होगा तो 16,000 का लोस होगा अगर एसल हिट हुआ तो 16,000 का लोस होगा वोल्टास में आपको और 16 16,000 का लोस आप कब देख सकते हैं जब आपका 16 लेक कैपिटल हो वन परसंट के अकोर्डिंग लिए आप यह कहें कि थोड़ी दिन बाद में प्रोटेडर बन जाएंगे रिस्क पर ट्रेट टू परसंट हो जाएगा तो भी एट लेक का कैपिटल जीए और इस टोपलोस और बिना रिस्क पर ट्रेड आप सोचें की फ्यूचर सोट कर देते हैं के पिटल है टोटल वन लेक्ट टू लेक्ट आपने शोट किया पहले ट्रेडी एसल हिट ट्वंटी टू थाउजंट खत्म सेवंटी एट थाउजंट बचेंगे सेवंटी एट थाउजंट में साइड दूसरा फ्यूचर सोटी ना कर पाएं आप और यह एसल और भी तो बड़ा हो सकता है हो सकता है एसल हिट होने से पहले ब्रोकर स्क्वाइर ओफ कर दे कि मार्जिन कम रह गया आपका और देखिए डीएट एमाइटी के लेवल है तो थोड़े से वाइड भी हो सकते हैं और किसी का लोट साइज बड़ा है और लेवल भी वाइड है तो एसल बहुत बढ़ा होगा आप इसे कितना भी नेरो से नेरो मानकी चलें जैसे यहां तक भी आप मानकी चलेंगे इस्ट है अब इनेरो तो क्याले 1,000 के स्टोक को है करvellको हम हमारी मरजी हैं जो हमें अलाऊट हो रहा है अनुट स्टॉपलस वहीं रखेंगे हम अगर यहां बैस्ट बन रही है तो यहां रखेंगे और यहां बैस्ट बन रही है हमें लगवज रहा बैइंग option buy कर लें कि market price टोटे की पूट option का premium बढ़ेगा अगर त्री टू-फोर टेज यहीं रह गया है तो प्रीमियम हो जाएगा कि अगर आपका लेवल किसी भी वज़े से वीक था तो वहीं की वहीं रेंज में रह सकता है कि और लेवल अच्छा होने के बाद में भी दो रह सकता रेंज के अंदर में एक अग्जामपल बताता हूं आपको कि अग्जामपल को देखे कितना अच्छा लेवल है मंतली एक सिंगल बेस केंडल है और बैक टू-बैक टू एक्साइटिंग केंडल है और एक्साइटिंग केंडल के स्ट्रेंथ भी बहुत ज्यादा अच्छी लग रही है और क्लोजिंग देखे कितनी अच्छी है मतलब यह इस टाइप का लेवल है कि एक डिरेक्ली मंतली के उपर में भी ट्रेड कर सकते हैं बट हम मंतली पे ट्रेड क्यों नहीं कर रहे है है 1118 से 1018 अप्रोक्सिमेटली 100 रूपीज का एसल है मतलब डिस्टेंस है प्रोक्सिमल और डिस्टल और एसल टैन रूपीज भी डाउन रखा तो 110 रूपीज का एसल हो गया कि इसलिए तो हम इसमोलर टाइम फ्रेम पर जाते हैं कि कंप्लेट रेंज को ट्रेड ना करके उस ओरिजन को अइडेंटिफाई करें जहां पर सबसे ज्यादा स्ट्रोंग बाइंग है कि सपोर्ट हम मंतली का ले रहे हैं वीकली के ट्रेंड का सपोर्ट ले रहे हैं ट्रेड बाय डिफोल्टी अच्छी हो जाएगी और इमीडेटली एक टार्गेट मिलने की चांसे जाएं कि बाकि इस लोकेशन में बहुत सब चीजे मुझे बहुत अच्छी लग रही है एक वर्टी का लाइन ड्रो कर रहा हूं ताकि पता रहे कि इससे पहले चेक करना है आप देखेंगे कि यहां पर क्या हुआ बेसिकली इस लाइन से पहले ट्रेंड जो है हलका सा जो साइडवेस हुआ पहले तो अप्रेंड से और फिर वो डाउन हो गया और अगर डाउन जोंकि भी लेवल जो हम ट्रेडकर हमएं वो यह लोन कर में तो डाउन ट्रेंड में खेलना ही नहीं झी डैली पर चांखIDS या है मिंदोन घेंटरी मिलने से पहले कि बाद ऊपर वाले सब्हुर्ण की लाइवाल जो जो कि seven out of seven जरूर है बट लेग आउट इतनी एक्स्प्लोजिव नहीं है इसे बेटर तो एक बन जाती वह भी इतनी एक्स्प्लोजिव नहीं होती यहां पर और साथ में यहां पर कुछ garbage एरिया भी दीख रहा मुझे मतलब प्रॉपर इस्ट्रक्शर मिल ने रिया जैसी चीए हमें चीह होती है कुछ प्रॉपर इस टाइप से या फिर इस टाइप से पट यहां पर थोड़ा गार्बेज लग रहा है बट इस तिल अर्जुन को स्रीकृष्ण का सपोर्ट है हम इस चीज़ को इग्नोर नहीं कर सकते है लोकेशन एक्जिक्वेशन प्रॉपर्ली कोइंसाइड कर रहे हैं अगर बात करें टूस्ट टूवन के टार्गेट की डैट मेंस इट शुडब डबल यहां क्या सपास होना चाहिए और देखिए वो तो मिल भी गए आपको लेकिन जब मन्तली का इतना स्ट्रॉंग लोकेशन है अगर उस लोकेशन लोकेशन की बात करें तो मतलब कहीं ने कहीं से तो प्राइस चलके उस मन्तली के लोकेशन से यहां से डाउन आके इसमें एंट्री देखे ओल्टाइम हाई पर जानी सी है क्योंकि मूव देखे कित्ती अच्छी है क्लोजिंग भी बहुत अच्छी है इस पूरे एरिया के उपर क्लोजिंग है और लेगाउट भी बहुत अक्स्प्लोजिव है और तो डबल टार्गेटी क्यों रखें इससे जद्धा भी तो हो सकता न टार्गेट दो वापस से डैली पर आते हैं इससे ज्जाधा भी हो सकता बढ़ मिलने में टाइम लग सकता क्यों क्योंकि एक तो यह इतना ग्रेट नहीं है यहां पर एक्जिक्यूशन सेके चेसे टेन्ड डाउनवन वीकली पे पर एच्छी खासी ऊपर प्रेशर है तो मन्त्रिक एरिया के अंदर में हमें पर चाना एक सेलिंग प्रेश्र की और यही हुआ है क्रैस काफी लंबे टाइम तक सेड़ वेजी रही यहां पर कि और मैं आपको बताओ इस पूरे प्रोसेस के अंदर में क्या होता था मैंने एक आप्षिन की कोल यहां ट्राइव की कि टॉल हंड्रेड कि स्ट्राइक प्राइस कि इससे एक मूव आई मुझे प्रॉफिट मिल गया मैंने नेक्स्ट ऑप्शन की कॉल यहां ट्राइ करी अगली एक्सपैरी जून अक्सपैरी यहां पर देखिए डेट आ रही है और यह पूरे मंथ साइडवेज रह गई लेवल तो बहुत अच्छा था ना हमारा मंतली का चलना चाहिए बट साइडवेज रह गई टाइम डीके होता रहा और उसकी वज़े से यह देखिए मन्त खतम जुलाई स्टार्ट हो गया वह को जीरो हो गई यहां पर मैंने वापस से एक बार कोल ट्राई की कि मुझे लगा जीरो हो गई है थोड़ा वेट करता हूं इस पर एक बार मैंने वापस से यहां पर सी कोल ट्राई की इस बार मुझे अच्छा का सा प्रोफिट हुआ मतलब एक बार तो चली दूसरी बार जीरो हो गई तीसरी बार अच्छा प्रोफिट हो गया तो मतलब यह पूरा प्रोसेस समझ रहे हैं आप यह जो भी लोस प्रोफिट होना ऑप्शन के अंदर में यह डिपेंड करता हमारा लेवल कैसा है अगर लेवल पे थोड़ा सा भी डाउट अना तो वह लेवल ऑप्शन पर नहीं होना चाहिए और जो लेवल देखते ही लगे आपको कि यह सबसे बैस्त इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं वह लेवल ऑप्शन में च्रेड कर सकते हैं आप लोगों को नहीं करना यह एक फर्स्ट कंडिशन है जो डिरेक्शन के गलती अभी भी करेंगे कि ऑप्शन की ट्रेड करेंगे बाले यह चीजे कितने भी अच्छे से सीख जाएं बट कुछ एक तो होते हैं ने लोग जो अपने मन की करें बिना नहीं रहते तो उन लोगों के लिए यह बैसिकली अब आपको एक चीज बताओं मैं आपको काफी लोग पूस्तें की कॉल में एसल क्यों नहीं देते हैं से मुझे आप ऐसे सिंगल परसंट से मिला देना फूरी डुरिया के अंदर में जो आपको और उसके पीछे एक आंसवर दे मुझे वैलिद आंसवर कर एक वी सिंगल परसंट से मिला देल Settings Ouch के एक यसे पीछे का मुझे एक यह इसल क्यों है प्रक्टिकली पोसिबल नहीं है जो फ्रक्रोफेशनल प्लेयर है उनको अच्छे से पता उप्षेण सेलिंग में यहां पे यहांपे टेट देते हैं कि 10 गई कीजी सिक्स रुपीज का एसल है और उनके टार्गेट तो कही की बार तो टू-टू रूपीज की होते हैं टू या थ्री रूपीज के कि उसके पिछे कोई भी वैलेड लोजिक नहीं है कि क्योंकि आपको एक बात बताओ इन्ना मनी ओप्षिन के अंदर में वैं इन्ना मनी ऑप्षिन के अंदर में डैरेक्शन को कंशीडर कर तो फिर भी हैसल लिया जा सकता हैं बट हम चाहें इन्ना मनी हो चाहें अट नमनी बुयाट वैंनी टाइम डीके अंक किसड आपको क्या पता है कि इसका एसल किस दिन होने वाला कैस के अंदर में एसल किस दिन होगा या आप कैसे डिसाइड कर सकते हैं और जब तक कैस में एसल हिट नहीं हो रहा है क्यूटी के अंदर में कि एकिविटी में आप वहीं की वहीं है मतलब इस टाइब की बेस केंडल बन रहे हैं कि डेली बेसिस पे प्रीमियम डाउन होगा अगर आपने और उसके बाद में हो सकता है कि स्ट्रॉंग मुव आए कि टाइम डीके ऐसा फेक्टर है जिसे कोई भी आज तक ऑप्शन बाइंग के अंदर में नहीं बच पाया कि ऑप्शन बायर को टाइम डीके ठीटा एक जिसे बोलते हो हट करेगा ही करेगा जो आपको कहरें टैन रुपीज की कोई शिक्स रुपीज कैसल एट रुपीज कैसल मान लीजिए सबसे बड़े बेवकुप या तो वह हैं या फिर आप हैं जो उनकी बात मान रहे हैं क्योंकि मुझे उसका एक आंस्वर दिला दो ना आप मेरे से डिबेट करवा दो ऐसे परसंड की कि यह असल क्यों दिया अपने हां अगर आपने मर्जी से दिया कि आफ्टर फोर डेज अगर कुछ भी नहीं हो तो मैं एक्जिट हो जाओंगा वह एक बात अलगा आपकी कि आफ्टर फोर डेज बट ऐसा थोड़ी नहीं होता है अगर आपके हायर टाइम फ्रेम से कोई पिक्चर रियक्ट हो रही है और जितना कंसुलिडेशन कर रहे ब्रेक आउट भी उतना ही स्ट्रोंग आएगा और हो सकता वो इस मंत ब्रेक आउट नहीं आए बट अगर आपके अपनी रिसर्च पे स्टड़ी पर आपको कॉन्फिडेंस है होने दी जीरो नेक्स्ट मंत का उप्शन फिर से भाई करें क्या पता इस बार कंसॉलिडेशन की वज़े से इंप्लाइड वो लेटिलिटी चीप आई हो और वो प्रीमियम आपको चीप मिले है जीप रेट के अंदर में नेक्स्ट ऑप्शन बाई हो और इस बार बहुत स्ट्रोंग ब्रेक आउट आए तो मेरे अकोरडिंगली ओप्शन बाईंग का एसल है जीरो अगर कोई लोग ऑप्शन बाईंग कर रहे है तो मैंक शूर वो यह सोच लें कि यह को जीरो हो सकती है तो ही ओप्शन बाईंग करें अधर्वाइज बिल्कुल ना करें और इस स्टेट्मेंट को कोई चैलेंज करके दिखा दे कि नहीं ऑप्शन बाइंग का 15 रुपीज की कोल का ऐसार 12 रुपीज होता या 10 रुपीज होता अगर होता तो प्लीज उसका अंसर भी दें यह जोन कितना अच्छा था हमारा वह देखिए इतना अच्छा था तो कि फाइनली प्रैस यहां जाके रुपी है ब्रेक आउट आया है बट उस ब्रेक आउट के 20 में कांसोलिडेशन को रीड करना पड़ेगा आपको अब इस कंसोलिडेशन को को कई से रीड करते हैं कि सुना होगा ना आपने कि यह हो गया रेजिस्टेंस और यह हो गया सपोर्ट कि और वह ऐसा मानते हैं कि जितनी बार टेस्टेड हो रही है वहां पर प्राइस वह सपोर्ट उतना ही स्ट्रोंग है और जितनी बार अप साइड के अंदर में टेस्टेड हो रही वह 12 टाइम से माई से जो कंसोलेडेशन चल रहा था वह फाइनली जुलाई में जाके ब्रीज हुआ यहां पर इस टॉक में फ्रेस ब्रेकाउट आते वे दिख रहा है इसे बाई कीजिए इमेडियेट ले तुरंट से भी पहले सब कुछ सेल करके टीवी पर ऐसी हेडलाइन चलती कि तुरंट से पहले बाई कीजिए क्योंकि यहां पर उनको लगता है कि सपोर्ट रेस्टेंस लाइन को ब्रीज किया है इस्ट्रोंग रेसिस्टेंस को कि वापस से प्राइस डाउन आ यहुए उन आपके हम लिगव हम यह मानते हैं कि एक कौनशोलिडेशन के उपर में क्लोजिंग दी आ कि इस वाले हम छोन पर तो इस दिमांब जोन के उपर में हम आर्षा करेंगे हैं अब सारे दिप्लाइ काम करेंगे हैं और आब हम ठ्रे drive करेंगे बहुत बड़े टार्गेट के लिए और क्यों यहां पर एंट्री कैसे पता लगेगा यहां लेनी है इसके उपर में क्लोजिंग यह आप पढ़ेंगे कंफार्मेशन एंट्रेम है ट्रेडिंग अगें तर ट्रेंड कंशुलिडरेशन प्रीवेंश सप्लाइई जों के उपर में क्लोजञ और जिस डिमांड जोंन ने उसके उपर में क्लोजिंग लोग होना यह पूरा कंसप्ट बताऊंगा उस क्लास में अभी जो लोग सपोर्ट रेजिस्टेंस भी नहीं जानते बिल्कुल न्यू है वो भी कंफूज ना हो वो भी समझाऊंगा मैं बट जो लोग जानते हैं उनको एक पॉइंट बताया है कि उनको एक पॉइंट मिले एक डिफ्रेंशेट करने के लिए ओप्शन के अंदर में ये पूरा कंसुलिडेशन जहां पर आपको लग रहा है स्टोक थोड़ा सा डाउन ट्रेंड में है लेवल इतना स्ट्रोंग नहीं है टाइम लग सकता है उसको ओप्शन में नहीं सिरफ और सिरफ कैस में ट्रेड करें यह फर्स्ट कंडिशन होती है और जहां पर लग रहा है यह लेवल वाकर में स्ट्रोंग है इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं यहां कंसुलिडेशन नहीं बनता बोस उसको ट्रेड करें ऑप्शन में यह फर्स्ट कंडिशन है उसके बाद में आड़न होते हैं बाकी सब अब करें अब करें हमारे अग्जामपल पर वापस से आते हैं कि शोट की ट्रेड का फिर करें क्या यह यह उप्शन भी नहीं करते हैं फ्यूचर हम रिस्क मैनेज नहीं हो रहा है फ्यूचर भी नहीं कर सकते हैं आय सलीक्सरे कि बीरिस्के मेनेज नहीं होगा कैसे आप लोट साइस को किल अपने कोरिंग्य या Newton कर सकतें कैस में तो हम चाहते हैं इसकतें लेकिन फ्यूचर में डोट साइस फीक्स है अगर रोनताउजनट का तो ऐसा नहीं आप ट्रिपल नाइन को अंट्रिटी ले ले या फिर अपनी मर्जी से 500 ले या फिर 1000 ले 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 या तो 1000 होगी या 2000 या 3000 1000 के ही मल्टीपल में वो चलेंगी तो फ्यूचर नहीं ले सकते ऑप्शन नहीं ले सकते तो कैस्स में क्या करें कैस्स में शोट करें डेबल वाइटी होया है मैं यह कोई प्रब्लम नहीं है कैस्स में शोट करें और यह सोचे इंट्राडे के लिए ही शोट कर रहा हूं कि दो कंडिशन होगी आज आपको एंट्री मिली कुछ भी निवा ट्रेड का देखे कुछ निवा क्योंकि इस दिन तो कुछ भी निवा न एंट्री मिलके प्राइस वहीं की वहीं रह गई शीं कोई शू नहीं कर एक्ष्बी कर देजी श्यचन कोई यो निक्सक्र अगर रेंज्ज पे जहांपर आपका एक्जिट हुआ कैंश वहां पर चुर्श दें प्रोमुलिकर भी उपर शोट कर रहां लाँ से क्या पता टार्गेट भी मिल जाए आपको सेम डे ही है और अगर नेक्स डे गैप डाउन ओपन हो जाती यहां पे तो छोड़ देने ट्रेडी तो मिस हुई है क्या लोस उसमें कि यही एक पॉसिबल वे है जिससे रिस्क भी मैनेज रहेगे और आप भी मैनेज रहेंगे एंट्री लें डाउन ओपन वे ट्रेड को छोड़ दें अब लोग ऐसा सोचे कि यहां पे अंट्री ली आज यहां क्लोज हो गई हलके से लोग्स में और नेक्स डेंग डाउन ओपन हो गई तो यस छोटा सा माइनर लोस हो सकता है ऐसा भी तो सकते ना आज आपने यहां यह ही है और आज ही ही यहां पर आके क्लोज हो गई चोटा सा माइनर भी प्रोफिट हो सकता है वह अपने आप ही ओवराल जब आप देखेंगे टेंट्रेड किस्ट्री मैनेज हो जाएगा इसका सब्सेट्यूट बेसिकली कभी भी ओप्शन नहीं होना चाहिए ओप्शन और फ्यूचर एक्विटी का सब्सेट्यूट उनके लिए सब चीज़ें अलग है और मैं आपको बात बता हूं जब आपका लेवल बहुत अच्छा है बहुत ज्याद अच्छा तो इतना टाइम नहीं लगता लेवल में एक्सिस बैंक का लेवल देखिए जब लेवल बहुत अच्छा चाहिए एमाइटी ट्रेड हो वन डे छोड़िए वन आरी सफिशेंट है टार्गेट देने के लिए यह प्रॉब्लम है उन लेवल के अंदर में जो लेवल अच्छे नहीं है क्योंकि वह साइडवेज रहते ह हैं और उन साइडवेज के अंदर में तो आप चाहिए उप्शन लीजिए फ्यूचर लीजिए लोसी लोस है और जब लेवल है ही बैस से बैस्ट तो टार्गेट देने के अंदर में वह इतना टाइम नहीं लगाएगा चाहिए फिर शोट की ट्रेड ही क्यों ना हो और मार्केट 1,000 भी अब चला जाए लोग पैनिक नहीं होते हैं 1,000 डाउन जात्ते के साथ ही आपको पता है कि क्या सिच्वेशन होती है अब जो लोग यह चोचें कि बैसिकली फिर इक्विटी से क्या पैसा बना पाएंगे प्रोपर ली एक्विटी एक्विटी में ट्रेड करके बिल्कुल बना पाएंगे जरुटी नहीं है फ्यूचर अप्शन की आपको बहुत लंबे टाइम तक और कब जरुवत पड़ेगी वह आपको खुद समझ में आएगा किसी के भी बोलने से नहीं आपको खुद समझ में आएगा कि अब मुझे ट्रेड करनी चीए क्योंकि आप सारे रूल समझ चुके ह होंगे आपके अंदर एक सिस्टम डवलप हो चुका होगा तो तो बैसिकली कल हम क्या बात कर रहे हैं कि लाइक अगर मैं आपको यह कहूं कि 200 हमारे पास में फैवरेट स्टॉक्स हैं और इन 200 के अंदर में हम HIT, DAT, WIT and MIT सभी टाइप के ट्रेड सेटप कंसीडर कर रहे हैं कि आउट ओफॉर हमें सिरफ और सिरफ एक यह पॉर्चिनिटी मिलेगी धानिज 50 है इंटू में 4 है तो हंड्रेड पॉर्चिनिटी यह पॉस्टिबल अपॉर्चिनिटी जाए फिर हमने यह सोचा कि हम मान के चले हमें टोटल यह 50 ट्रेड मिलें दैट मिलेंक देट मिनज इस ट्रेड यह की नोग देड़ पीवूर्चिनीटि न मिलें मैं आपको यह जह कि out of four आपको single opportunity मिलेगी वो कोई भी trade setup मिल सकता है मतलब आपने अगर इस big trade list में ढूंडना है स्टार्ट किया यहां से एसी से स्टार्ट किया तो एसी सी अडानी अडानी पोर्ट्स एलकम इन फोर के अंदर में आपको तो एक सिंगल अपोर्चनोटी मिली आउट ओ फोर्टीन वो डियाएटी एमाइटी एचाइटी डवलो एटी कुछ भी हो सकती है तो फिर आपके पास में ट्रेडरी 50 फिर हमने यह कहा कि जब बात करी रहें सबसे बैस से बैस ट्रेड सेट अप की तो हम मानके चले वो इने ड है अब हमान की चल रहे हैं 50 ट्रेड इने मंत क्योंकि हम चाहते हैं कि सबसे बैस ट्रेड सेट अप लें और आज मैं आपको जो फिगर देने वाला हूं कल मैंने जैसा कि आपको बता है कि हम एक ऐसा फिगर लेंगे जो कि आप देखती कहेंगे हाँ इतनी तो अपर्जुनूटी इजीली मिलेंगी और वह फिगर है टेंट ट्रेड इने मंत इसलां है और आप रूण कुछ इस टइप से हैं कि चाहिए आपके पस में 20 10 कि इद्धं से ज्यादा लेनी ही नहीं है बहूंड के प derivative से ज्यादा लेनी ही नहीं है आपके पास में करके आपका सेलेक्षन गलत नहोजै कोई घलत इमेज डाउन्लोद ना कर ले not अगर अगर मॢूजकर सबस्क्रिप्शन लिया तो कोई ऐसा मॢ़र घाउनलोड न कर लो हमारे काम घा ना हो अब आपकी मर्जी है कि वह बेस्ट लेते हैं या फिर नॉर्मल लेते हैं I think 10 trade का ही option है तो सोचिए वह कितनी ज्यादा quality की होगी and again the definition for the quality is seven out of seven location execution properly coincide closing बहुत अच्छी हो seven out of seven में भी leg out explosive हो चोन authentic और reliable हो और नहीं है तो उसकी closing अच्छी थी हमें और आज जो कुछ एक concept पढ़ रहे हैं like 125 मिनट वाले ने डेली के उपर में closing दे कुछ ऐसे जोन की बात कर रहा हूं कि यह 10 ड्रेड आपकी सबसे बैस्टेंट्रेड होंगी सबसे बैस्टेंट्रेड हो सकता है इनमें आपको 90 परसेंट एक और इसी तक मिल जाए तो अभी एक काम करते हैं कि Excel बनाते हैं चोटी सी आपके पूरे मन का वहम खतम हो जाएगा कि एक्विटी में पैसा नहीं बनता एक्सल की स्टार्टिंग करते हैं हम केपिटल से और केपिटल है हमारा वन लेक और वन लेक केपिटल के अकोर्डिंगली हम स्टैप लिख देते हैं वन परसेंट रिस्क पाट्रेड 1.5 परसेंट एंड 2 परसेंट एंड इसके अकोर्डिंगली वन परसेंट वह वन थाउज़ंट कि फिप्टीन हंड्रेड एंड 2 थाउज़ंट यह हो गई है बिगीनर के लिए मतलब आपके लिए कि आफ्टर थ्री मंथ आप इसे चेंज कर देंगे इंट्रमीडियोट में कि एंड आफ्टर शिक्स मंथ आप हो जाएंगे प्रोटेडर कि उसके बाद में 2.53 परसेंट वह आपको अंदर से खुदी फेलिंग आ जाएगी कब-कब आप उसको चेंज करनी आपको तो बेसिकली यह हो गया रिस्क पर ट्रेड 1 परसेंट 1.5 परसेंट 2 परसेंट इनिशेली आप लोग 1 परसेंट पर काम कर रहे हैं हम मानके चल रहे हैं 10 ट्रेड इने मन्त अंट पर मन्त अपर में घगे टार्गेट हमारा ओल्वेज हो गा तौस्ट वण मतलब डबल टार्गेट हमें रखना ही रखना है रूल है डबल से डाउन हमें रखना ही नहीं है और जब हमारे लोकेशन एक्जिक्वेशन प्रॉपरली कोइंसाइड है डबल क्या ट्रिपल फॉर टाइम फाइब शिक्स टाइम भी आपको एजीली मिलेंगे और एक सबसे नोर्मेल कंडिशन कंसीडर करते हैं सबसे नोर्मल raise से पहले आपको पता और पर्सेंट पहले हम बात करेंगे 1 फीर हम बात करेंगे तो पर्सेंट से है अगर ओन पर्सेंट से रिस्क पर ट्रेड मानें और मान लीजीए सबसे नॉर्मल कंडिशन यह है कि फाइब इस्टॉप लोसीट और फाइब टार्किट मतलब यह फाइब जो है यह होगी टार्किट और फाइब ऐसल एक यूरेस याई 50 परसंट बेसिकली जब टेंट रेड ही ले रहे हैं तो उन टेंट में तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक 50 परसंट तो जो एक्जीकुशन बेस्ट होती है नहीं आपको चार्ट पर दिख रहे हैं सवन आउट आप सेवन 50 परसंट से ज्यादा तो उन ही में आ जाएगी आपको explain करूंगा अभी के लिए मानते हैं 50 परसंट एक्यूरेसी 50 परसंट एक्यूरेसी से टू परसंट वन परसंट रिस्क के जो ट्रेड आपकी स्टॉप लोस हुई है उन ट्रेड के अंदर में आपको लोस होगा फाइप इंटू में 1,000 डैट इस फाइप थाज़़ज़़ज़़ और जो टार्गेट हीट हुई है फाइप इंटू में 2,000 क्योंकि टार्गेट डबल है डैट मिंस 10 थाज़़़़ कि मैं कह सकता हूं कि ओवराल 10,000 मैंनस 5,000 करके नेट पीनल बचा है फाइप थाज़़़़़ज़़़ पर पर दो अब देखिए यहां पर सबसे मिनिममम फिगर लिया बट इस तिल हम कह सकते हैं कि वन लेक के उपर में हमने अगर बात करें यहली की विदाउट कंपाउंडिंग तो होता सिक्स्टी परशंट मेरे साब से तो मंतली फाइप परशंट भी किसी में भी नहीं मिलता कोई भी एसेट अफ क्लास में चाहें हैं बैंक का और दी यह तो आपको यह ली दे रही हैं फाइप परसंट आजकल मैं मंतली की बात कर रहा हूं कि मीचल फंट भी ट्वंटी टू-30 परसंट ही देते हैं ज्यादा से ज्यादा तो यहां पर तो शिक्स्टी परसंट मिलरा आपको और फाइब पर मंत तो मतलब आप समझ रहे हैं अगर आपको किसी को इंट्रेस्ट पर भी पैसे देने तो लोग क्या चार्ज कहते हैं टू रूपीज पर हंडड़ फ्री रूपीज पर हंड़ड फॉर और फाइब तो कि कि अमर्जेंसी हो तो ही लेता कोई है तो बेसिकली 5000 आपने अर्ण किये 5% रिटन और केपिटल निकला पर मन्त जो कि होता 60% इन इयर जो कि मेरे अकोर्डिंगली बहुत जादा होता है अब देखिए बेसिकली क्या होता है कि ट्रेडर की थ्री के ट्रेडर आते हैं हमारे पास है तो लेक कनवर्ट करने हैं विदिने मंत कि यह कोई स्कीम थोड़ी नहीं लक्षमी चीट फंड वाली कि किस दिन में पैसे डबल हो जाएगा आपका कि वह बेसिकली डिस्ट्रोई होने के लिए आते हैं और वह आपको पता है कि 5-10 डेजी चल पाते हैं कि चैनीज स्मार्ट फोन की तरह होते हैं वह कैं सकेटेग्री आती है कि मेरे पास मैं animal के पिटल है बट मेरे पास में प्रफॉबली ये हैं कि मुझे सारे time ऐस्टे से निकाल ले मेरे सार और में lobby हो सकते है 25,000 40,000 जो कि फर्स्ट केटेगरी से अच्छे हैं बट स्टिल मैं यही कहूंगा कि वो भी एक टाइप से अपग्रेड़ेड़ चाइनीज फोन है कि ना कोई स्ट्राटेजी है ना कोई प्लैन है आ गए है केपिटल को टू मंत में डबल करने के लिए उनके सारे एक्सपेंसे निकलने चाहिए इसी चीट से बाकी की लोग बेवकुप फोड़ी ने जो कोई दूसरा काम कर रहे हैं फिर तो सभी लोग इसी से एक्सपेंसे निकाल लेंगे और एक थर्ड केटेगरी आती है जो कि सबसे बेस्ट अडर होते हैं कि है मेरे पास में केपिटल मैं स्टोक मार्केट में लर्ण करके उसे इन्वेस्ट करना जाता हूं और मुझे ऐसा रिटन चीए जो कि किसी भी एसे टॉप क्लास में नहीं मिलता हूं बैंक FDRD को छोड़िए mutual fund से भी मुझे अच्छा रिटन चीए अगर यह कहें कि 3% इन्हें मन्त अच्छा होता है उनकी accordingly और वह यह कहें कि मुझे 5% इन्हें मन्त चीए तो भी मैं खुस रहूंगा तो यहां पर यहां पर सर्वाइव कर पाते हैं और वह जैसे जैसे लर्ण करते हैं तो वह 40% इन्हें मंत भी निकाल लेते हैं 40% इन्हें मंत अभी बताता हूं कि वह कैसे निकलते हैं अब एक कंडिशन हम लेके चलते हैं सेकेंड केटेगरी बैसिकली थ्री केटेगरी रहेंगी सेकेंड केटेगरी यह कि सिक्स ट्रेट टार्गेट हिट एंड फोर ड्रेड एसलिट मतलब 60% एक्यो रेसी जो की इजिली मिलेगी ही मिलेगी कल मैंने आपको क्या कहाता कि अभी तो हम कह सकते हैं कि नेट पीनल है हमारे पास में एड थाउजन्ट एट परसेंट इन्यमंथ है विदाउट कंपाउंडिंग एर्ली हो गए 96 परसेंट ट्वल इंट्व एट 96 परसेंट मतलब आप वी दिन एएर अपने केपिटल को डबल कर रहे हैं कि बिल्कुल नोर्मल केल्कुलेशन है एक सिंगल परसेंट भी ऐसा नहीं होना चाहिए जो डिसेग्री करें जब 10 ट्रेड ले रहे हैं सबसे बैस्ट सिक्ती परसेंट कि एकुरेशी कंसेडर कर रहे हैं और रिस्क पर ट्रेड़ सिरफ 1,000 कि मैंने बताया ने प्योर प्रक कर्टिकल सिचुएशन पर बात कर रहे हैं और अभी यही है ट्रेड इनमंत और एक थड़ कर लिख रहा हूं इसमें भी यही है कि टैन ट्रेड इनमंत यह लास्ट हम मान के चल रहे हैं कि एक युद्शिय सेवन्टी परसंट कि सेवन्टेड टार्गेट थ्री ट्रेड एसल कि जिन ट्रेड में इस टॉप लोस हिट हुआ है 3000 का लोस त्री इंटू में 1000 और जिन सेवन्ट्रेड में टार्गेट हिट हुआ सेवन इंटू में टू 14,000 का प्रोफिट और नेट पी एनल बचा आपके पास में 11,000 और देखिए मैं 70 से उपर नहीं जा रहा 70 परसेंट ही हम फाइनल रखते हैं और मैंने कल आपको कहा कि अभी आप जहां पे हैं उसी से 80 मिल जाएगे अगर रूल बेस्ट रहेंगे तो और मैंने तो आपको यह भी कहा है कि 90 परसेंट भी हम इसली अचीव करने वाले हैं बस आ 10 परसेंट की गप अपन क्यों नहों लेकिन अगर किसी ऐसेड सप्लाइज जोन में गप अपन हो रहा है जिसकी क्लोजिंग बहुत अच्छी है और क्वालिटी का सप्लाइज जोन आप सेल करें उसे हैं आप यह ना सोचें कि स्टॉक में मूब ऐसी है तो यहां पर हमारे पास में प्रॉफिट हो गया है 11,000 का कि सेकेंड स्टेज की मैं बात करूं यहां पर भी डबल हो रहा था के पिटल यहां तो बहुत ज्यादा हो गया विदिन टैन मंथ ही डबल से ज्यादा हो रहा विदाउट कंपाउंडिंग अब आपको कोई ऐसा कहें कि एक बिजनस स्टार्ट करते हैं कैफे या रेस्टरांट और गैरेंटीड कुछ ऐसा है कि के पिटल आपका डबल हो जाए विदिन ए यह आपको सुनने में बहुत मज़ा लगेगा कि यह तो बहुत अच्छा बिजनस है कि डबल के पिटल हो रह अच्छी से तो हमें मज़ा नहीं आता हमें तो यहां पर अगले दिन ही डबल जी है हमें तो मज़ा उससे आता है कि आप यहां पर मज़े लेने के लिए नहीं है एक पैसा अंड करने के लिए तो उस साइकल को अंडर्स्ट्रेंड करें और जो रूल है उनके उपर में चलें कि अथा काम करते हैं यह इतनी-कितनी एक सल्रा एक चींश कर रहा हूं सरफ के रिस्क पर ट्रेड रगते हैं सिरफ और सरफ वही तुपरेंट सोरी टू स्टू वन और रिस्क पर ट्रेड जो है वो जो वन पर्षेंट थन है इसको चींज कर रहा हूं तू पर्षेंट क्योंकि यह तो चींज होगा ही होगा आफ्टर सिक्स मंथ और आप सोचिए कि चाहे 1000 लोस ले या 2000 का लोस ले उससे आपकी पर कोई फरक नहीं पड़ेगा यह चाहे है गलोश ले 900 का ले 500 का ले या फिर रुपीस का ही क्यों न ले आपकी जो एक्यूरेशिय उस लेड की उस पर क्या फरक पढ़ना उस चीज़ का वापस से सेम कंडिशन मानके चलते हैं एज टीज मतलब इसको मैं एजटीज कोपी कर रहा हूं वाइब टारगेट फाइट एसल और सेकेंड केस के अंदर में सिक्स टारगेट फॉर ट्रेड एसल और थर्ड केस में सेवंड टारगेट थ्री एसल अब जिन में एसल हिट हो रहा है तो इन में तो 5,000 ही रहेगा लोस और इसके अंदर में 4,000 ही रहेगा विकोज 4,000 इंटू में 1,000 और इसमें 3,000 रहेगा जो फिगर ऊपर है वही रहेगा एसटीज चेंज होगा हमारे टारगेट वाले फिगर में कि यहां पर होगा 10,000 है क्योंकि टू परसंट ले रहे हैं यहां पर होगा 10,000 यहां पर भी होगा 10,000 एट थाउजंट और यहां पर हो गया 6,000 क्योंकि लोस ले रहे हैं रिस्क पर ट्रेट 2,000 पर ट्रेड और जो 5 त्रेड अगर ऐसल होगी तो 5 इंटू में 2,000 डाइट49 की लोस अगर 4 ट्रेड थाइसल तो तूटाउजन फॉर थाउजन का लोज और थी ट्रेड अएसल ही तो थी इन्टू में टूजन शिक्स तॉजन का लोज कि क्रोफिट किता होगा कि कि कैसे एफ से टूटी थाउजन क्योंकि जब लोज 10,000 का और तो प्रोफिट बाइडिफॉल डबल हो गए तुस्तू बन का हम गेम खेल रहा हैं और यहां पर अगर एक थाउजंट का लोज हो रहा है कि यहां पर प्र फ्रोफिट किता हो गां कि यहां पर तो 50-50 परशंट की और यहां PGeонि एक त्रेड में ट्रॉसेट == Stanford hat तो फ्रेड में लॉस होगा 1,000 इस त्रेड में लॉस हो रहा था उसमें लोस ना होके प्रोफिट हो गया तो जिसमें प्राफिट हो रहा उसमेइं 4,000 का प्राफिट हो रहा है हमारे पाश में एपास में और 6 त्रेद ऐसी हैं जिसमें 4,000 का प्राफिट हुआ, तो चिलेट हैं, टिसमें ट्रेद हित्वी करते थे के लिध attends को छेच थे सेवन ट्रेड ऐसी थी जिसके अंदर में हमारा प्रॉफिट हुआ कि 4000 के कोडिंग ली कि 4000 पर ट्रेड तो 4000 इंटू में सेवन डैट इस 28,000 कि और अगर बात करें नेट पिए नल की तो यहां पर है 10,000 कि 24 माइनस एट यहां पर है 16,000 कि 28,000 मैंने 6,000 यहां पर है 22,000 कि शिरफ और सिरफ टू पर्शन्ट रिस्क है और कुछ भी चीज़ नहीं किया टार्गेट भी डबल यह टार्गेट को भी अभी ट्रिपल नहीं किया और वही एक्यूरेसी 50-50 60-40 and 70-30 वही एक्यूरेसी कुछ भी चीज़ नहीं बस जैसे टू परसंट किया तो यह फिगर बढ़ गया त्री परसंट करेंगे तो और फिगर बढ़ जाएगा पट इसका मतलब यह नहीं है इस फिगर को 10 परसंट तक कर देंगे आप और उसकेस के अंदर में आपकी 50-50 परसंट एक्यूरेसी भी रहती है तो वन लेक पर आप 10,000 अंग कर रहा है 10 परसंट इनिमंथ पहले 5,000 था 5 परसंट इनिमंथ अभी 10 परसंट इनिमंथ है और इस केस में सिरफ और सिक्स्टी फोटी परसंट एक रिस इस है वो है 16,000 16 परसंट इन्हें मंथ यहां पर 22 परसंट इन्हें मंथ बिल्कुल नॉर्मल कैलकुलेशन है अब देखिए 2% को नहीं बढ़ाते हैं 2% रखते हैं कि रिस्क जो है वो 2% ही रखते हैं कि हम बस इस फिगर को चेंज कर रहे हैं कि आने वाले टाइम की उपर में आफ्टर शिक्स मन्त फोर मन्त फाइक मन्त आपकी जो ट्रेड है आप जो ट्रेड ढूंड रहे हैं साइद हो सकता है कि वह कि रोट इस टूवन भी निकलने लग जाएं मतलब यस्तोप लोस में 1,000 रुपीज का तो टार्गेट 3000 और by jetzt 10 रूप्पिज क्लोसका पोइंटलि रूपीज तो टार्गेट का पोइंटलि त्रोपीज तो टार्रिट का पॉइंटलिए। के इस वाले टेड की बात करा रहा हए ऐसे ट्रेट सेटब कि अर्ट जो सब से बेस्ट होते हैं कि इसमें सिंगल के अंदर में य। पैस्टी कुछ बीडाल ओगया अभी तो हम सर्फ问题 क्वाथ कर रहे हैं यहां तो कि एस्टिए वाला लेवल इसमें तो टैनिस्टूवन है और यह पहले से फिक्स है कि टैनिस्टूवन जाएगी ही जाएगी और टैनिस्टूवन के बाद में और भी उपर जाएगी मतलब मैंने आपको बताया कि यह को यहां पर लाइव बैच में ही आज से अलमॉस्ट तू फिर पहले लाइव बैच के अंदर में ही डिसकस की थी किस्ट को बाई कीजिए और यहां पर जाके प्राइस रुकेगी टेलीग्राम पर भी है यह को लाप चेक कर सकते हैं कि यहां पर जाके रुकेगी और फिर इसके बाद में ओल्टाइम हाई बिल्कुल वैसा ही हुआ य यहां पर 1000 का लोस का मतलब यह 10,000 का प्रोफिट और 10,000 के लोस का मतलब है सीधा वन लेक का प्रोफिट तो तो ऐसी ट्रेड भी मिलती है हम तो सिरफ और सरफ three to one की बात कर रहे हैं और जो भी मैं ट्रेड आपको डिसकस कर रहा हूं हो नो सारी की सारी three to one four is to one ही रहती है जो भी मैं लेवल आपको बता रहा हूं basically कि यहां ना लेके lower level को consider करें वो सारे के सारह ही high probability 90% प्लस एक्यूरेसी वाले और त्रीस्टूवन फॉर इस्टूवन ही है तो त्रीस्टूवन भी एक्यूरेसी जिली आएगी अब वापस से सेम फिगर को रख लेते हैं कि यह की यही कंडिशन रहे 5 टारगेट 5 एसल 6 टारगेट 4 सल 7 टारगेट 3 एसल सेम कंडिशन मानके चलते हैं वापस से तो देखिये लोज तो वही होगा 2 परसंट रिस्क ले रहे हैं तो लोस तो तेन थाफंव ¿D धू होगा और यहां पर टू परसन्ट ही ले रहे हैं तो लोस योगाPS और यहां पर 1000 होगा क्योंकि रिस्क पर ट्रेड शीज नहीं किया है इस बार सफ़ार कूंअ इसका रिसी पर ट्रेड वही है यह यहां कि नियुक्प ट्रेड केमों नियुक्त कर दिया था 1% से 2% बट अभी 2% कर रहे हैं हमने टारगेट को डबल से ट्रिपल किया तो जो भी चिंजिस होंगे वह होंगे टारगेट वाले फिगर में पहले 20,000 का प्रोफित हो रहा था इस बाट ट्रिपल कर दिया है तो 30,000 का प्रोफित होगा कि एक ट्रेड जिसमें आप 2,000 लोस ले सकते हैं 2% के अकोर्डिंगली 4 त्रेड थी 8,000 का लोस हो गया तू परशन का मतलब 2000 लोस पड़र अगर वही टारगेट आपको ट्रिपल टारगेट दे वही ट्रेड अगर आपको ट्रिपल टारगेट दे तो उसके अंदर में ही 6000 का लोस प्रोफिट होगा आपको कि जिस ट्रेड में 2000 का लोस हो रहा था अगर उसने टार्गेट हिट किया और टार्गेट आपका ट्रिपल तो 6000 का प्रोफिट होगा और 6000 के प्रोफिट वाली हैं आपके पास में सब्सक्राइब कि था था थाउजन लेट पीएनल इससे ज्यादे एक्सल्क नहीं बढ़ा रहें ना हम फ्रीज्टू वन कर रहें ना फाइप टू बन कर रहें ना रिस्पाइब को तू परसंट से त्री परसंट कर रहें और ना 80% accuracy पर जा रहे हैं वह काम आपका है कि आप इसे 80% accuracy के accordingly भी extend कर सकते हैं और आप फोर इस्टुवन फाइप स्टुवन पर भी कर सकते हैं और आप यह सोचें कि आफ्टर सिक्समेंग मैं तो 2.5% रिस्क लोगा या 3% रिस्क लोगा तो आप उसे वह भी मोडिफाई कर सकते हैं कि आपको ऐसे से फिगर मिलेंगे आप हैरान हो जाएंगे यह मैंने वह फिगर लिया जो सबसे मेनिमम सेवन्टी परसंट एक यूरेशी कंसिडर किया मैंने 70 परसंट टेली गराम के सारे ही रोज अपने आपको 90 परसंट प्लस बताते हैं टेलीग्रामर ट्विटर हीरोज मैंने एक पोस्ट भी शेयर की थी इस पर और यह तो बेसिकली अभी आप ट्रेडिंग करते करते हैं आप समझ गयों कि 50 परसंट तो एक्जीक्यूशन बेस्ट पर मिल जाती है और अच्छा सा एक्जीक्यूशन है तो 60 परसंट भी मिलेगी और जो रूल डे वन से लेकर आज तक हमने पड़े हैं उस पर तो आप कली थे अब आव 80 परसंट अब तो उससे भी उपर का टाइम है और रिस्क पर टेट 2 परसंट कोई फूचर ट्रेडिंग नहीं कोई ओप्शन रेडिंग नहीं एक मज़ेदार बात बताओं टैन ट्रेड को अगर आप 20 ट्रेड पर मंत कर देंगे तो यह सारे फिगर डबल हो जाएंगे 10 ट्रेड को आपने 20 कर दिया तो यहाँ पे 10 आएंगी यहाँ पे 10 आएंगी क्योंकि आउट ओफ 20 10 एसल हिट 10 टार्गेट हिट तो जो टैन एसल हिट हुए है यह वह कमें यहां मैंने आपको लोक किया कि लोक यह किया है कि आपको 10 से ज्यादा लेनी ही नहीं नहीं अलाूद ही नहीं कि आप लोग कोई गेम ख debated भार तो आपने देखा होगा नए कि आपका लेवल अपग्रेड हो जाता है गेम खेलते खेलते अगर कोई रेसिंग गेम खेल रहे हैं तो अच्छी कार मिल जाती है कोई और गेम खेल रहे हैं तो कोई टूल्स मिल जाती है पहले मैं खेलता था आज से पांच साल पहले NFS वगेरा मोस्ट वांटेड यह चला करते थे यह वाले गेम मैंने पबजी वगर्या तो अस तक मोबाइल में इस्टोल ही नहीं किया कभी टाइम ही नहीं मिला इतना पिछली लास्ट फोर टूफाइब से कोई गेम ही नहीं खेला मैंने मितलब जो पहले खेलें वह बता रहा हूं आपको लेवल अपग्रेड होता था गेम के अंदर में तो आपका लेवल अपग्रेड उनमें कब अपग्रेड होता है जब आप बेस्ट करते हैं तो आप बेस्ट कीजिए आपका लेवल अपग्रेड होगा 10 से 20 ट्रेड पर मंत 10 से 20 ट्रेड पर मंत आपका लेवल अपग्रेड हो है उसके accordingly सबसे best है उनमें कोई problem ही नहीं लग रही मुझे तो 20 क्यों ना लूँ फिर भी मैं यह कहूंगा एक बार फिर से देखिए और उनमें से 10 निकाल दीजिए जिन पर हलका सभी डाउट लग रहा है जिन में एक पर्शंट भी डाउट लग रहा हुँ टैन को निकाल दीजिए और वह टैन रखे जिन पर डाउट नहीं है आपने कहां कि सर 5 तो ऐसे निकाल दी बट इस तिल 15 है फिर भी मैं यह कहूंगा म मुझे नहीं पता फाइप निकालिए आपको लेनी ही 10 है जब आप यह करते रहेंगे आप उनकी पूरा रिकॉर्ड मुझे सेंड करेंगे पर्ष्ण लिए कि फिर मैं आपको अलाव करूंगा खुद कि अब आप 10 से 20 आप लेंगे 23 क्योंकि आप उस लेवल के लिए काफी दिन से स्ट्रगल कर रहें आपने वह चीव तो पहले ही कर लिया बड़ जैसे होता है एक excitement कि टू मन्त तक मेरे पास टेट थी फिर भी सरने नहीं लेने दी जब मैं लेवल अपग्रेड करूं तब आपको 23 पर मंत लेनी फिर यह सारे फिगर डबल हो जाएंगे यह साथ 72 थावजेंट हो जाएंगे बट अभी सोचिए अगर 36,000 की बात करें इस वाले फिगर की कि क्या यह बुरा है कि कहीं पर भी तो नहीं मिलता यार ऐसा कहीं पर भी 36,001 लेक के ओपर में इने मंत तो बिल्कुल नॉर्मल कैल्कुलेशन लिए मैंने तो तेंट रेड की अगर मैं आपको यह गता 50 ट्रेड से कल्कुलेट करें तो भी आप कहते हैं कि हां सर्फ फिप्टी तो बिल्कुल मिल जाती है मंतली हम तो फिप्टी दिन की निकाल निकाल के सेंड कर रहें मैंटर्स को बट हम एक्जुक्रेशन बेसेंड कर रहे हैं तो फिप्टी के अकॉर्डिंगली केल्कुलेशन समझाता तो तो अलगी जाती बटकल मैंने आपको बताया कि नेट्रुक मार्केटिंग की क्लास तो है नहीं कि आपको अननेसेसरी बड़े-बड़े सपने दिखाऊ यहां पर सिरफ और सिरफ एक प्रक्टिकल डेटा पर ब भुषप हो सकता डैरेकल यह भी हो जाए बट इसके बाद में यह होगी फिर आपकी एक्यूरेसी बढ़ेगी यह वाली स्टैब और यहां नहीं आएंगे इसके बाद में अब टैरेकली यहां आएंगे क्योंकि आपने कुछ तो नहीं कि आपने तो अपना रिस्क पर ट्रेड़ी बढ़ा है 1000 से 2000 तो आप 50 परसंट एक्यूरेसी पे क्यों जाएंगे लेवल तो अभी भी वही है लेवल वही है रिसर्च वही है तो डिरेक्ली यहीं आएंगे ने इन दोनों पर तो आप कभी आएं कि जिसमें कोई हैं तो हो सकता है कि कोई त्रेड ऐसी भी हो जाएं कि जिसमें डारँगेट मिला और फिर वह हट हो गया जिसमें 1.5 तार्गेट मिले और पिर डाउन आट का सलगई तो एक एक बार के लिए आप यहां से यहां भी आ सकते हैं अब अगें आप यहां भी जाएंगे और यहां भी जाएंगे और यह इसमें टाइम नहीं लगेगा यह टोटल ही गेम आपको मैं बताऊं जो लोग अच्छी प्रेक्टिस करते हैं उनके लिए 7 डेज का ही पूरा हाँ इनिशेली इन स्टेज के अंदर में क्योंकि यहां पर बहुत सारी गलतियां करते हैं इन में टाइम लगेगा यहां पर बहुत सारी गलतियां करते हैं कि अधरिया अधरियों आज बाइसीक्ली अधर्ड अप आपको 10-10 एकिया मां आपको 20-10 तो अधर्ड दिखाऊँगा अधर्ड दिखाऊँगा कि 20 लिए ओन विश्यली मिलता है ऐसा कि कि क्यों लेनी अननिसासरी ज्यादा ठ्रेड कम से कम लोना उन कम-से-कम लेने का क्या फाहिदा होता है हो भी बात करेंगे अभी अब बात करते हैं उसी पर कम से कम वाले के उपर में अब देखिए कुछ लोग क्या करते हैं कुछ लोगों निस रिस्क मैनेजमेंट को कैसे डिवाइड कर रखा कि वन लेक का के पेटल था और इसको डिवाइड कर दिया थ्री पार्ट में कि ट्वांटी परसेंट कि एच साइटी एंड याइटी दोनों को दे दिया कि इन में तो वैसे ही इंट्राडे अच्छी खासी लिमिट मिल जाती है तो ज़्यादा कि पिटल नहीं चीए इन में थार्टी परसेंट दे दिया डबलो एटी को और फिप्टी परसेंट एमएटी क्योंकि एम एक ट्रेट थोड़ी बड़ी होती है के पिटल जादा चीएगा मार्जिन भी ज्यादा चीएं तो 50 परसेंट दिया मेंटी आ कुछ लोग ऐसे रिस्क को मेनेज कर रहे हैं मतलब और केपिटल को मेनेज कर रहे हैं यह प्रोसेस तो ठीक है बढ़ इसको इस टाइप से कर रहे हैं जो की गलत है क्यों कि 20 परसंट के अखूर्डिंग ली आपका रिस्क पर ट्रेड हुआ तू हंड़ेड़ पर्चेट क्योंकि 20 परसेंट आपका केपिटल लेका तो टूंटी थाउजंट ही होने केपिटल और ट्वंटी थाउजंट का वन परसेंट टू हंड यह हुआ तू हंड़ेड़ परचेट अब डेवल एटी आप ले रहे हैं 300 परचेट जो पहले आप ले रहे थे 1000 सभी की सभी 1000 से और यह ले रहे हैं 500 पर ट्रेड़ अब देखी यहां से प्रॉब्लम स्टार्ट होती है और प्रॉब्लम क्या स्टार्ट होती है आपको चैपिटल को डिवाइड कर दिया है कि ट्वाइड कर दिया एक ट्वाइटी फिप्टी कि ऐसे से लेंगे डिवलॉय टी के लिए इतना रखते हैं और डिटी इसे टी के लिए नहीं मिलेगी है मार्केट बहुत जयादा वोलटाइल हो डिट एड़ियर तड नहीं मिल पारी हो और हो सकता है कि हर दिन डवलो वीटी महीं मेर्स फंड वेज हो बेस्ट बूर डबलू आईटी ही मिल गई या फिर यह कहें कुछ डबलू आईटी कुछ है माईटी एचाइटी नहीं मिली अब वन लेक में तो बहुत सारी ले सकते हैं कि नेक्स्ट फिप्टीन मिनट एक्टिव हो जाएं बहुत इंट्रस्टिंग है कि थर्टी परसेंट की अकोर्डिंगली आप ज्यादा लेही नहीं पाएंगे थर्टी थाउजंट के अंदर में ट्रेड लेनी है डबलू आटी सेवंटी परसेंट आपका अन्यूजड केपिटल है जिसे आप काम में नहीं ले रहे हैं कि कभी मिट पर बात आ गई तो अभी तो मार्जिन के उपर मिली अपने आप ही निकलने लग गई आफ्टर फाइव डेज रिजल्ट नहीं मिलाता हूं तो ऐसा नहीं करना है बेटर याने कि कोई भी मिले अपरशेन्टि लेक्षेट के अकोडिंग्ली लेंगे न हम तो कोई भी मिरे परस्यूटि एचेटी मिल रहे है तो वह भी वैलकम है डिया लटी मिल्योव भी वैलकम है एक बात और जो मैंप लोगों को बोल रहा हुए था कि कम से कम ट्रेड लो कम से कम ट्रेड उसका भी अभी लोजिक एक्स्प्लेइन करता हूं कि देखिए वह सारे तो लोजिक है कि कम से कम ट्रेड लेंगे बिल्कुल एक प्योर ट्रांस्पेरेंट एक एक्सल बनेगी आपकी एक ट्रेड हिस्ट्री बनेगी कि कम से कम ओडर होंगे मैंड भी बिल्कुल एकदम से सफ प्ले करेगा फ्रस्टेट नहीं होंगे अधर्वाइस ओडर हिस्ट्री को देखके फ्रस्टेट हो जाते हैं बहुत बार दिन भर ओडर पर लगा रहे हैं खिर इन सारे पॉइंट्स के लावा और पॉइंट्स जो कि बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है वह इंपोर्टेंट यह है कि आपने ट्रेड निकाली खूब सारी है और उन में से कुछ एक अच्छी है कुछ एक अच्छी नहीं है और जो अच्छी है उनके लिए आपको वेट करना पड़ता है क्योंकि पता है वह सेवन आउट वाली में सिंगल एक्सैटिंग केंडल है वेट कम करना पड़ेगा तो टेक्निकली जो पूर ट्रेड हैं उनमें एंट्री मिलने की चांद से ज्यादा है और जल्दी है अब आप सोचिए कि उन ट्रेड के अंदर में अपने एंट्री फसा ली आप ओल्रेडी टेंट्रेड फसा चुके हैं अब हुआ यह कि आपने जो ट्रेड बेकार थी अपनी गलती से जो एवरेश ट्रेड थी उनको ही आपने बेस्ट बना ली अपर अब वो फस गई है और जब बेस्ट ट्रेड मिल रही है तो उसके लिए लेने के लिए पैसा ही नहीं है क्योंकि जो एवरेश फिर ही नहीं होगा आपका फसावा के पिटल और अगर आपने मार्जिन पर उठा लिया कि ज्यादा पैसा ज्यादा ट्रेड के चक्कर में ज्यादा पैसा ले लिया तो आफ्टर फाइबेज ना टार्गेट ही टुआ ना एसल ही टुआ हां ब्रोकर पोजिशन स्कायर ओफ क कर नाय cold keeper क्राइस चाट करदेगा और फिर बिगडेगी ट्रेडिंग और फिर लगेंगे तुके एयफ लो के इंदर में है कि और अगर पेश टेन होती ने बेस्ट एंट्रेड तो हर दिन मिलने वाली नहीं है आज हो सकता एक ही ट्रेड में एंट्री मिली हो आपको अब एगली एंट्री हो सकता नेक्स थी टेस बाद में मिले क्योंकि एवरेज ट्रेड तो आप लेहीं नहीं रहे हैं केपिटल फिरी आपका और सोची जो बेस्ट ले रहे हैं वह पांच-पांच दिन तक भी नहीं फसाती हैं वह तो सिंगल सिंगल डेज में वन आर्टू आर्स में टार्गेट दे देती हैं ते इमेडियेटली एंट्री एंट्री क्यूक्ट एकजिट विए प्रिए टृट या टार्गिट ओव्यस्लिइड टार्गेट ही ज्यादा देंगी ना बट आपका केपिटल ब्लोक नहीं कर रही है केपिटल ब्लोक हुआ और फिरी हो गया इमीड़ेटली और जो एवरेज ट्रेड थी उनके अंदर में ब्लोक पर ब्लोक चल रहा है आप मार्जिन पर पैसा उठा रहे हैं ब्लोक करने फाइव डेज बाद में अगर कुछ भी रि वो डिपेंड करेगा कि क्वांटिटी कित्ती ले रहे हैं और इस्टोक की प्राइस क्या है कभी कभी हो सकता है कि एक ट्रेड आपको 20,000 की मिले तो कभी एक ट्रेड 40,000 की मिले तो कभी एक सरफ 10,000 की मिले बट वो ट्रेड सबसे बेस्ट है तो उन से पैसा जल्दी जल्दी फृरी होगा बहुत जल्दी फृरी होगा इसलिए जो मैंने आपको बात बोली नहीं सोच समझ के बोले कि 10 ट्रेड ही लेनी है लोक कर दिया 10 से ज़्यादा लेनी नहीं हो तो भी नहीं लेनी है कि अधर्वाइस केपिटल फसा रहेगा हर दिन परेशान होंगी कि उस तो निकले इनका रिजल्ट और गलती से मार्जिन ले लिया ब्रोकर से तो फिर वह अपने आप स्कायर ओफ होंगी इसलिए 10 ट्रेड सबसे बैस्ट उससे ज्यादा नहीं लेनी और उस पूरे केपिटल को हाट टाइप की ट्रेड में यूज करो चाहे वह डियाटी हो एम एटी हो कोई भी हो डब्लू एटी हो कि आपका ट्रेड सेट अप बैस्ट होना चाहिए ताकि जल्दी से जल्दी आप लोगों को उसका रिवोड मिल जाएं अब बस इस बात के उपर में आप लोगों को फोकस करना अब एक चीज और एक रूल और बना लें आप से जो ट्रेड टार्गेट दे उसको तो अब्जर करें कि टार्गेट दिया कि क्या था इस ट्रेड सेट अप में बेस्ट वो तो आपका खुद ही मन करेगा बार-बार में देखने का कि इस ट्रेड ने टार्गेट दिया तो बेसिकली देखूं कि मेरा यह सेट अप थार यह च जैसा कि मैंने कल भी बोला था stop loss वाली ट्रेड को ज़रूर देखेंगे कि उसमें क्या प्रोब्लम थी और एक रूल बनाएंगे रूल क्या होगा एक रूल बूक होगी जिसमें आप अपने मिस्टेक्स लिखेंगे कि यह पूरा कोर्स कर लिया तो किस टाइप की मिस्टेक हो सकते हैं ट्रेडिंग करने में हो सकता कि आपने कोई लेवल लिया सब कुछ अच्छा था बट आप क्लोजिंग देखना भूल गए हो सकता है कि आपने कोई लेवल लिया बट वो six out of seven था हो सकता है कि आपने कोई लेवल लिया वो properly coincide नहीं कर रहा था और हो सकता है कि आपने कोई लेवल लिया short का DIT की वोल टास के अंदर में बट वह weekly के डिमांड जो उनको जस्ट हीट होके आई यह प्राइस और एचाइटी फैल हो गई की मानके चलो तो झाइन सब कर दो मेंख़ेन के ऐए को चलो थर्ति नहीं स 레ole कि इतने ही मिस्टेक्स हों को पॉसिबल हैं करें हर एक मिस्टेक को लिखेंगे हर एक ट्रेड के आगे मिस्टेक को लिखेंगें आप लोगों को सबसे पहला गोल है कि आप 100 ट्रेड लेंगे हंडेड ट्रेड अब वह हंडेड ट्रेड आप अपनी मर्जी से चाहे आप 10 रुपीज का ऐसे लिजिए मुझे कोई प्रोब्लम नहीं और मैं तो रिकमेंड कर रहा हूं वन परसेंट छोड़िए आप पॉइंट फाइफ परसेंट से लेजिए हैं चाहे 100 रुपीज का एसा लुप बैठे चाहे 50 रुपीज का बैठे चाहे 200 का बैठे आपके केपिटल के कोडिंग लिए उससे ट्रेड लीजिए क्योंकि मैं चाहता हूं कि जो गलतियां होनी है न वो इनी 100 ट्रेड में होके रह जाए हैं कोई भी पेपर ट्र कुछी मना रहे हैं जब अकाउंट में लाइव एंटो एंचलता है तो ही समझ में आता है तब ही हम देखते हैं कि फाइप मिनट पे जाके देखें क्या हो रहा है 75 पे देखें कि कोई डिमांड जून तो हमारी ट्रेड को सपोर्ट करें कि यह डिमांड टूटता या सप्ला जो गलतियां करने इन हंडे ट्रेड में कर लिजिया बट जो गलती हो वो लिखेंगे अगर क्लोजिंग अच्छी नहीं है तो लिखें क्लोजिंग वाज नोट सो गूड अगर प्रॉपर्ली लेवल कोइंसाइड नहीं कर रहे हैं तो लिखिए एक्जिकुशन और लोकेशन और नोट प्रॉपरली कोंशेडिंग मतलब जो मिस्टेख वो लिखिए एंड मेक शूर मिस्टेख एक बार हो जाए वो दुबारा रिपिट ना हो एक बार जो मिस्टेख होगे ने बस बोड़ बारा रिपिट ना हो और जैसे यह 100 ट्रेट कंप्लीट होगी न है आप में से कोई भी उठके मुझे चैलेंज कर देना कि सर्माजा नहीं आया या मैं फुल टाइम ट्रेडर नहीं बन पाया जो अभी तक पढ़ा है सिर्फ इतनी बात कर रहा हूं आगे की क्लास तो छोड़िये इतनी बात कर रहा हूं कि जो टास्क मैं दे रहा हूं ने यह करके आप मुझे चैलेंज कर दीजिए कि सर्जो आपने पढ़ाया मजा नहीं आए बैसिकली कि मैंने वैसी कि वैसी ट्रेड ली गलतियां भी लिखी सब चीजें लिखी बट मजा नहीं आया ऐसा अभी तक कोई मिला ही नहीं है कुछ इनमने मिलते हैं ऐसे जो साइध कोर्स जो इसलिए करते हैं कि क्या पता वो दूसरे इंस्टिट्यूट के हो जो इस्टूडेंट को कैसे ने कैसे करके डिस्ट्रक्ट करें जब उनसे पूछो कि आपने क्या लिया वो एक बार सेंड करें गुरूप पे सेंड करें सब के सामने कि मैंने यह ट्रेड ली है और इसमें जो आपने बता है वैसे ली और मैंने ऐसी दस ट्रेड लिया और दस कि दस ऐसल होगी दस चोड़िए पांच ही बता दीजिया कि आप पांच एसल हो गई कि जो रूल बताए उनके अकोर्डिंग लिए ट्रेड तो ली बट एसल हिट हो गई मैं बैसिकली वो आते ही इसलिए है क्योंकि उनको क्या है कि छो ग्रोथ हो रही दिएप me you कि वह कहीं नहीं होती और क्रोंट क्यों हो जायए क्योंकि वह भी किसे ने किस इसित्जीट से हैं तो साथ आने वाले टाइम पर नमक मिर्च का टेस्ट भी पता लगने नहीं पता लगये आप लोगों को अब यह तो स्टुडेंट के लिए क्या क्या करना बाकी है क्या क्या चीजें हम लेकर आ रहे हैं क्या क्या प्लैनिंग सल रही है बोला था ने कि टू मंत बाद में सर्प्राइज है तो ऐसे लोगों से दूरी रहना और उनसे डिबेट कर रहे हैं तो आप अपना टाइम खराब करें और अगर डिबेट करें तो उनसे पूछना कि आपने क्या किया वह एक बार सेंटों करें ग्रूप पे सबके सामने कि आपने यह चीज की है और यह है रिकोर्ड उसका और वह चीज गलत है पिर हम भी मानें कि यह चीज गलत थी ऐसे कुछिक नमूने मिलते हैं जैसे हम यह कहें कि 3000 स्टूरेंट की बात करें तो हाड़ली फाइब टैन हाड़ली बट यह कभी भी आ सकते जैसे मैंने आपको डेवन एक वर्णिंग दी थी ने कि आपके ग्रूप में बहुत सारे ऐसे हो सकते हैं जो कहेंगे चलो एक ग्रूप बनाते हैं अलग से डिसकेशन करने के लिए साइध वो आपके डेटा के लिए ही उन्होंने कोर्स जोइन किया हो कि उन्हें एक डेटा मिल जाए और फिर वो आपको कुछ ना कुछ अपना प्रोडेक्ट सेल कर सके तो ऐसे नेगेटिव लोगों से दूर रहें जो चीज़ें है प्योर प्रक्टिकल है इनको प्रक्टि करते हैं आपकी research को comparison कर लेते हैं देख लिए कि आप यह फिर हम बैंटर हijd हमारी you तो ऐसे लोग आपको भी मिल सकते अभी कोई भी नहीं मिला यह बट in future मिल सकते हैं है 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 एए है कि कि ए यह थे कि आप जो ट्रेड लेंगे वो टोटल रूल बेस्ट होंगी हर एक ट्रेड पर और जो लोग इस चीज को फोलो कर रहे हैं मैं उन्हें ही बोलता हूं कि यह हैं वाक्य में जीटी अफ्रेडर आने वाले टाइम पर दिसंबर में एक मिम्स बनेगा जो कि अगर कोई तुमसे कहे कि वह तुमसे नहीं डरते या तो वैसे अगर कोई तुमसे कहे कि नैंटी परसंट एक्यूरेसी अचीव कर रहा हूं तो या तो वह पागल है फिर वह जीटी आफ्टेडर है तो मैं चाहता हूं कि आप वह वाले जीटी आफ्टेडर बने जिनकी 90 परसंट एक्यूरेसी हो और उसके लिए जो रूल है वह रूल है जो पढ़े हैं बस उनको ही उनको ही इंप्लेमेंट करने हैं कि बाकि सब चीज़ां टेंप्रेरी हैं निउस आपके टेंप्रेरी हैं उसका व्यू चेक करते हैं कि कोई एनलिस्ट तो उसके बारे में पॉजिटिव बोल दें वो सब चीज़ें टेंप्रेरी हैं एक बात और केपीटल को पहले सेव करना सीखें बनाना बात में जिस दिन बचाना सीख गया नहीं बनाना अपने आप आप आजाएगा पहले एक बार सेव करना सीख लें कमाने के लिए पूरी जिन्दगी पढ़िए पहले अपने एक बार वेल्यू बनाएग आपका केपिटल वहीं रहे कुस दिन तक कोई प्रॉब्लम नहीं है यह बहुत बड़ी अच्यूमेंट है कि आपका केपिटल वहीं है कि हो सकता है कि अभी आपका केपिटल 50,000 और हो सकता थोड़ा थोड़ा डाउन भी आजाए 40,000 और आप यह सोचें कि टू पर्षेंट भी नहीं मिल रहा क्योंकि अच्छा तो तभी लगता कि 50 का 54 हो 58 हो 60 हो 65 हो इस टाइप से बढ़ता रहें और यह तो थोड़ा बहुत ड सेज में जिस दिन सर्कीट लगेंगे 10-10% के अपर सर्कीट लगेंगे आपके केपिटल में वाट उसके लिए चीज़ें सीखना पड़ेगा टाइम देना पड़ेगा एक दिन में कोई भी कार्ड ड्राइविंग नहीं सीख सकता ने कितना चैलेंजिंग होता है समय हो समय जमें और रर्च पे रखेंड़ेक पे रकेंगे कब रेक लगाना है सात म record मेरा राइट मीरा हाई र्रंट मीरर हर जगह देखना बार-बार तो कितना होता है जलाना को सांधायette अ हमें और जब सिय्कट आते हैं पहीं तो एक हात से ईक बासे ul हो रहे हैं और एक हाथ में मुबाइल है दाकि पूरी कार एक हाथ से ड्राइव कर रहे हैं कोई प्रोब्लम नहीं आती कहां प्रेक लगना अपने आप ही पैर लगा देता उसे है वट एक दिन में नहीं से एक्सपर्ट बनने में थोड़ा टाइम लगता है जो जोब वाल एक्जामपल दिया था वही बात है एक दिन में जोब नहीं मिले बहुत लोट सोब हाड़ वर्क किया आपने इसके लिए तब जाके मिली है और सेलरी उसी दिन से स्टार्ट हुए जोब किया पर यहां पर इतना टाम नहीं लगना यहां पर इतना टाइम बिल्कुल नहीं लगेगा की यहां पर बस यह सोटे कि पैसा कैसे बचाना है बनाने से भी स्टॉंग कूंन हो कौन सामने वाले आतमे तलवार है उसे चलाना जानता है आपको काट के रख देगा हैあ आप चाहाए कितने भी सट्रोंग क्यों नहुआँ तो माल लीजिए तलवार सेलिंग प्रेशर हैं और उस सेलिंग प्रेशर से खेलना है तो पहले तलवार पकड़ना सीखें फिर डिफेंड करना सीखें कि at least six out of seven seven out of seven पर पहुंचे location execution को समझें और फिर धीरे धीरे चलाना सीखें और एक दिन चलाते चलाते इतने expert हो जाएंगे कि अगले वाले को काड़ देंगे आप सेलिंग प्रेशर भी कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा है तो कि है टाइप से डिफेंड करना जाएगा सेक्टर का support लेना हाईर टाइम फ्रेम का support लेना bigger picture क्या कहा रही है इन सब चीजों का support लेना जाएगा कि ऐसा नहीं करना है कि एक बार सिस्टम के सामने बेठ गए तो बस टेन ट्रेड निकालके ही दम लूँगा फिर तो वो ट्रेड निकलेंगी जो कल सोपिंग वाले एक्जमपल दिया था अन्नेसरी सट आपको पसंद नहीं फिर भी उसी को बेस्ट बनाके लेके आगए घर पे तो आपने सोचा टैन निकालके चोड़नी आज तो तो वो निकलके ही रहेंगी यह सोचे मिली तो ठीक है व पूरा मार्केट देख लिया कुछ अच्छा मिली नहीं रहा पांच सा दिन रुख जाओ क्या इस्यू है जो अभी तक करने थे वो कड़ चुके हैं अब प्लीज उन एक्सपेरिमेंट को बंद कर दें कुछ चीजें जो होती हैं प्रूवन मेथड उनको मान लेना चीए क्य तो इसलिए जो चीजें प्रूवन हैं उनको भी मान ही लेना चाहिए बैसिकली इस पर फोकस करें इसी के थुरू काम करें मैं गेरंटी के साथ में बोल रहा हूं कि इस पर आपने काम करने लगें हर चीज का सोल्यूशन यह डबलू आइटी एमाइटी यह इन पर काम करते करते आपको पता लग जाएगा कि किस टाइप के लेवल जो है कितना घुमा सकते एक ही जगा पर कितना टाइम लगा सकते हैं और उनी चीट से पता लगता है कि ओप्शन की ट्रेड कब लेनी चाहिए थी आप डैरेक्ली सोचें कि आज एक अच्छा लेवल दिख रहा चलो ऑप्शन ट्राई करते हैं कि कुछ भी ग्रोव नहीं पाएगा वहां से कुछ भी नहीं अभी मैं देखता हूं कुछ लोग हैं जो मिरके लाइख इतना बना लिया टी से में इतना बना लिया उसमें बना लिया मुझे कोई खुशी नहीं मिलती मैं कौन सा पोस्ट करूँगा उनके इस्क्रिंसोट को मैं तो अपने नीडालता कि मुझे खुशी उन लोगों से मिलते हैं जिन्होंने एक रूल की अकोर्डिंग ली कुछ बनाया हो पैसा कि आप लोगों कि अभी क्लासिज नहीं आप अभी अभी से ओप्शन ट्राई करने लगे और भी नोर्मल एक्जिक्योशन पर और चल गया तो उसको आप सेलिब्रेट कर रहे हैं जबकि मैं तो इस पिक्चर को भी स्क्रीन सोट डाल के एक अच्छा कासा डेमो बना सकता हूं है बट मुझे पता है कि उससे मुझे ही खुशी नहीं मिल रही है आपका ट्रेडिंग सिस्टम बिगड़ चुका है तो प्लीज जो बता है सिरफ और सिरफ इस पर फोकस करें अन्यसेसरी दूसरी चीज़ों पर ना जाएं आपको खुद एक दिन लगेगा कि यहां पर बैसिकली ओप्शन्स की ट्रेड बनती थी यह प्राइस सक्षेन ऐसा कहता है कि बैसिकली इतने दिन बाद में ब्रेक के लिए एक वो कैटेग्री कि कंसुलिडेशन को इडिन्टिफाई किया और यह कहा कि हायर टाइम फ्रेम का सपोर्ट है इस स्टॉक पर ब्रेक आउट आएगा कब आएगा यह नहीं पता बट आएगा इस इस टोग में नेक्स्ट फाइब डेज में ब्रेक आउट आने वाला सब रैडी हutan पियूँल मुमोर्स उस इंटर्मेडियर के era के साथ मैं होता है or साथ के साथ कदर ब्रेक्वफस्ट अए था उन लोगों का थो चीजे और रुमों को इतना पैसा बनाते हैं कि उनको इतनी खुशी मिलती है कि आप हाः डालें यह लेंगे से पैसा ही पैसा निकले गा कि इस आधिक में कि बाकिए लोग तो सच में दुखी होते हैं कि अब देखिए समझाता हूं आप लोगों को दो तीन एक्जम्पल बताने वाला हमें ध्यांसे सुने मैंने बताया था ना कि कुछ एक चीजे और डिसकस करेंगे जो कि इंपोर्टेंट है कि अभी जो मैंने आपको बायो कौन समझाया कि मेरे कोडिंगली यह ओप्शन की ट्रेड यह कैस की चर्ड अभी एक ट्रेड थी जो मेरी मिस हुई वह मैं आपको बताता हूं जो ऑप्शन में मिस हुई कि यह एक बहुत अच्छा लेवल था आप करेंगे बहुत सारी बेस केंडल देख रही है अच्छा कैसे हुआ लेग आउट देखें और मूव देखिए और यह ओरिजन है प्राइस का मतलब यह लेवल कुछ इस टाइप से हैं आप फ्रॉक्सियम लाइन दिश्टल यहां नहीं मानें इसको लेगी नहीं मान रहा हूं वैंठ वैंट मुझे ऐसे लगा कि इसका नहीं यहां पर प्राइस का है वाट यहां पर आई नहीं हो गई कैस में मेरी यही एंट्री है मतलब फ्यूचर मेरी यही एंट्री है betting मैंन यहां पर कुछ दिन घुमाती है प्रीमियम डिके होगा उप्षिंस का प्रीमियम साइट से मंत के लिए जीरो हो जाए और फिर वापस से डाउन आती है और यहां से रोकेट होती है यहां से फिर बहुत स्पीड से रोकेट होती है इसमें मिस हो गई कैस के एंट्री चल रही है बट ऑप्शन के एंट्री मिस हो गई बट कोई प्रॉब्लम नहीं है मुझे ऐसी दस में से पांच पॉर्चनिटी मिली ऑप्शन में तो भी मुझे वह बहुत पैसा दें पांच रुपे की कोल मेरी पचास-पचास रुपे हो जाती है क्योंकि मैं ऐसी कोल पर ही फोकस करता हूं टोटल प्राइस सेक्षन समझते हैं यह कोटली दिमांड जोन कि अधिक यह सबसे बैस दिमांड जोन है जो अक्सिस बैंक भारत फोर्ज वगएरह हम डिसकस कर रहेते हैं उस टाइप से इस क्वाटली के डिमांड जोन ने इस पूरी मूव की ऊपर में क्लोजिंग देते व कि और भी उपर चलेगे 167 कि 194 कि अचानक से सैलिंग प्रेशर आया अभी कि मार्च में लास्ट वार्ट लास्ट वाले मार्च में और प्राइस देखेंगे आप यहीं आकर रुकी और यहां से कंटिनियूस ली प्राइस आप जा रही है अब यह क्वाटली का वीकली पर ब्रेक्डाउन दिखाता हूं कि यह तो है वो क्वाटली की कैंडल अगर क्वाटली के डिमांड जोन को प्राइस हिट नहीं करिए उससे पहले क्या होता और मुस्ट सारे सप्प्लाइज जोन काम कर रहे हैं यह कितना क्वालिटी का सप्प्लाइज जोन आप देखिए इस टइप से काम कर रहा मतलब यह इस टाइप से काम कर रहा कि दुबारा प्रैस गही जई है तो ऊपर से दुबारा भी काम कर बएंग यह वाला सप्लाइज जोन emotion भीकाम कर रहा हैं एक बार किसी को यह लगे कि इसने एक ट्रेंड लाइन ब्रेक आउट दे दिया इसके उपर में चलो ब्ल को बाई करते हैं इस सप्लाइज उन से हिट होके वो ब्रेक आउट फैल हो गया मेन वाइल चोटे-चोटे डिमांड जोन तो जरूर चले बट प्राइस ने एक नय लो लगा दिया अब आप देखेंगे प्राइस नय लो लगाने के बाद में किस हिसाब से उपर जा रही है मैं यह कह सकता हूं कि यह वो पॉइंट है जो कि एक अच्छा का सा रेजिस्टेंस क्रियेट कर रहा है कि इसके उपर में कुछ ब्रेक आउट बनता प्राइस में जब प्राइस अप जाने लगी नहीं अब जाते जाते सारे सप्लाइज तोटने लगे क्योंकि अब उसे क्वाटली सपोर्ट क्वाटली टाइम फ्रेम का सपोर्ट मिल चुगा अब यहां पर अगर को डियाएटी शोट कर रहे हैं वह डियाएटी सेवन आउट अप क्या चाहिए 14 आउट ओफॉर्टीन क्यों आपके स्टोप्लोस होगी अगर को डियाटी शोट अप यहां कर रहे हैं तो क्योंकि प्राइस क्वाटली के डिमांड जोन से रियक्ट हो कि आ रही है इस यह तो अच्छा कासा डाउन हाना कि यहां से प्राइस चलने लगें फिर हलके हलके डिमांड जोन भी चल रहे हैं और जब यह प्राइस एक्षिन ऐसा कुछ बनने लगता नहीं तो समझ में आ जाता कि कुछ ना कुछ होने वाला थार्टी फैस्ट दिसंबर को इसकी कोल दी थी मैंने बील की ब्रेक आउट की पहले वो भी बहुत अच्छी चली और फिर थर्टी फैस्ट को ही इसके अंदर में मैंने कैस का लेवल दिया है इसको रिकमेंड कि हंड्रेड एंड एटीन पे वे टार्गेट ओवन सेवन्टी क्यों क्योंकि इससे पहले कोई सप्लाइज जोन नही ही इसमें फटी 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 दिसंबर को यह कोल दिये टार्गेट वन सेवन्टी प्लस और रिकमेंड किया हंड्रेड एंड एटीन पे यहां के आसपास और आप देखेंगे नोटिस करने वाली चीज क्या है कि इस वाले डिमांड जोन ने प्राइस ने इसको को कंसुलीडेशन को खतम किया है तो मतलब यहां पर कुद्च न facilities को खतम किया है तो इसने भी किस किया इस पूरे कंसुलीडेशन को खतम इसी ने किया कब्टट आप देखेंगे कि यहां पे भी यहां से नहीं आई है एक बार के लिए केंडल यहां तक गई है और फिर मुव आई है इसमें अब मुव इसलिए मैं चाहरा था कि option में मैं conservative entry लेनी है चाहिए मेरी कितनी भी ट्रेड मिस हो जाए मैं लूँगा personal account में वो सबसे best trade ही लूँगा तो मैं वेट कर रहा था कि यहां के आसपास जो डिमांड जोन अब इसी रेंज में मैं आपको दिखाऊं वो डेली वाला डिमांड जोन यह वाला प्राइस चल गई इसी से बिल्कुल उसी बोटम से वीकली वाले से बट जो पर एरिया था वो यहां था option की ट्रेड के लिए यह अरिया सबसे बेस्ट रहते हैं यहां पर आप ट्रेड ले रहे हैं तो चल गई तो चल गई नहीं चली तो नहीं चली चल गई तो सेलिब्रेशन नहीं चली तो फिर उस बात को दबा दो ऐसा होता है मतलब हर आदमी करता ऐसा ऐसीकली जब ले रहे हना है option में तो वह सबसे बैस से बैस्टिट होंद जहां पर कोई मन में डाउट नहीं होना चाहीं तब तक तक कोई मिस हो रही हैं तो होने दें कोई फरक नहीं पड़ता उनसे मेरी यह मुझे कोई फरक नहीं बढ़ा है इसलिए मुझे फरक नहीं पड़ा वह पड़ा होल्डिंग पड़िये 170 तक के टार्गेट के लिए और जैसे जैसे वह यहां प्याया मैंने फूचर बाई कर है इस वाले लेवल के उपर में कभी यहां आएगा तो मैं option buy कर लूगा कोई बड़ी बात नहीं आ जाए अभी भी प्राइस आप देखेंगे इसके उपर में close नहीं हो पाई है है तो मैं यहां पर कहीं भी लौ होनी की सोचू और कि मैं यहां अच्छा जोन लगर्माएं यहां लोंग और नहीं लगए यहां लोग नहीं होगा तो कैसमें पड़ी होल्डिंग ठीक है कि क्यों नहीं पोजिशन बनानी यहां जाके अगर कभी यहां आये तो ठीक है नहीं तो 170 बें टार्गेर दे सारी decision है जो आप future roll over कर रहे हैं उनसे भी Now Your और साम साथ के अंदर में कैसись holding कर रखे उससे भी अग्साल Great ha fix लगलों तो यह जो अप्रोच होती हैं basically कि कहां से प्राइस आ रही है कहां से नहीं या यह बहुत ज़्यादा माईने रखती हैं बहुत ज्यादा ऑचा हो अब एक्सिस बेंक को हम यहां तक डिसकस कर रहे थे हैं यहां पर देखी क्या हवा उस डिमांड जोन के बाद में यह पिक्चर डिसकस नहीं कि इस वाले demand zone में entry मिलने के बाद में price अप गई weekly के supply zone से down आई इस डेली के demand zone से वापस अप गई और यहाँ पर आप देखेंगे कि price ने क्या किया कुछ एक non authentic type से structure बना दिया मतलब यह demand zone चल रहा यह demand zone यह भी चल रहा supply zone भी चल रहा है यह डिमांड जोन भी चल रहा केसी की भी क्लोजिंग अच्छी नहीं बर चल रही है इन टरमस ओंव कनवेंशनल मतलब सारे सप्लाई काम रहे हैं यह अब यह कनवेंशनल वाले क्या करते हैं इसे रेजिस्टेंस मानते है और इसे मानते हैं support कि किधर भी तूटे यह बार-बार में trap कर देता है पहली चीज़ तो उनके पास में clear point ही नहीं कि कौन सा मानने इसको मानने या फिर इसको मानने की तूट गया क्योंकि यह red candle अब हुआ यह की कोरोना के टाइम पर लास्ट यह यह आया अच्छा का सा सैलिंग प्रेशर और सीधा कहां रुका हमारे मंतली वाले डिमांड जोन में जो हमने डिसकस किया यहां पर भी ट्रेड दी थी और यहां से जो अपमू आने लगे तब ही से बोला था कि एक्सिस बेंक कहां जाके रुकेगा यहां से जो अपमू आने लगी है अब को यह कहें कि यह लास्ट येर का लास्ट टाइम का मेजर एक रेजिस्टेंस बना हुआ है है एस 23 होरिजोंटल लेंट 23 762 वाली तो यह नहीं टूटनी चीए है और तूट जाए तो फिर बाई कर लो ऐसा ही करते हैं वह कि रेजिस्टेंस टूट जाता उसको एसे सपोर्ट करके बाई कर लेते हैं कि मेजर रेजिस्टेंस ब्रीज हुआ है कि अब चलेगी प्राइस उपर और प्राइस कहां से यह डाउन आ रहे हैं यहां से यह वाला एरिया 801 यह आ रहे हाई टाइम फ्रेम के वीगली सप्लाइज जोन से 801 इस वाले एरिया से कोई प्रॉब्लम ने सप्लाइज ओन में क्लोजिंग देख लीजिए चाहे कुछ भी देख लीजिए एंड इस्टिल वीकें से डिमांड जोन से रियक्ट हो रही है और इस सप्लाइज जोन से डाउन आ रही है और प्राइस अभी वहीं कि वहीं गुम कि अन्यवेस गाइज देट सोल फॉर्ट क्लास मेरी आप लोगों से इस्पेशल रिक्वस्ट कि आप लोग जो आज पढ़ा है आज की क्लास इसके कोर्डिंग ले रूल बनाए इसके कोर्डिंग ली ट्रेडिंग करें अगर नहीं करेंगे तो आज आप जहां हैं आफ्टर में प्रो होने वाला बहुत ज्यादा प्रों प्रोड और चैना होच मिंफको बनना लोगों सप्रकशन रिख या गए कि अब आज की क्लास में आपको कुछ समझी में नहीं आया हो तो आप लोग पूछ सकते है कि चैट मेंने अपने दिवल कर दिये कर देता हूं जैसे जैसे आप जितने स्पेड से क्योशन लिख रहे हैं उतने स्पेड से मैं भी पढ़ते जा रहा हूं साथ-साथ में काफी लोगों ने पूछी है डिफिनेशन स्मोलर टाइब वर के ब्रीज सवाली वह मापको बता दूँ जब भी कोई स्मोलर टाइमफ्रेम को ब्रीज करेगा अगर 125 मिनट जों डेली के सप्लाई जोन को ब्रीज करें या फिर हम यह कहें कि 15 मिनट का डिमाड जों 75 के तो लोवर टाइम फ्रेम का डिमांड जोन बहुत ज्यादा पावरफुल होगा एंड ओपोजिट तुद अगर कोई सप्लाइज जोन इसमोलर टाम प्रेम का लैड सब्सपोस डेली अगर वह वीकली के डिमांड जोन को ब्रीज करता है तो वो डेली का सप्लाइज जोन बहुत ज्यादा पावर्फुल होगा कुछ लोगों ने पूछा कौन्टेटी का फॉर्मुला वापस से रिपीट कर दें कौन्टेटी निकालना का फॉर्मुला यही है कि आपका केपिटल केपिटल आप खुद भी साइड क तो वन पर्शंट रिस्क पर ट्रड़ वन थाउजन अब वन थाउजन को डिवाइड करते जाएं एंट्री और स्टॉप लोस के बीच के डिफरेंस जो की चार्ट पे आपको एंट्री लैन ड्रो करते ही समझ में आ जाएगा कि डिफरेंस क्या है कि अगर जो बायो कॉन वाला लेवल है इसी की बात करें है तो डिफरेंस से 16.651 वन थाउजन डिवाइड़ बाई 16.65 और अगर हम बात करें लोवर लेवल को ट्रेड करने की इस वाले की तो डिफरेंस ए 21 थाउजन डिवाइड बाई 20 याट मिन्स 50 कॉन्टिटी आपको ब कि ब्रीज का मतलब यह होता है कि प्रॉपर क्लोजिंग ऐसा नहीं कि विक बना के वापस से डाउन आ गए वह पर्टिकुलर केंडल क्लोज होनी चाहिए वहां पर है अगर वीकली सक्लाइ जौन को ब्रीज करने के तो वीकली केंडल को वेट करें तो जादा आच्छा रहेगा हाँ 125 पास्माइले क्लोज़ गारी होई तो भी अच्छा है है बट वीकली वाले से जादा नहीं है कि यह सब्रीज का मतलब होता है तोड़ना उसको तोड़े और उसके उपर में क्लोजिंग दे कि इस टाइप से आप लोगों को क्वांटिटी निकालनी है कि कि मिनीमम मतलब माक्सिमम टेंट लेने इससे ज्यादा लेनी ही नहीं किसी को भी कि नो नो जीवन आप गलत समझ रहें अगर आपका वन लेक पूरा शेर में नहीं डलेगा अब मान की चलिए कि आपका वन लेक पहले समझें चीज को काफी लोगों को कन्फूजन हो गया होगा इस वाली बात पर मैं क्लियर कर देता हूं अगर वन लेक का केपिटल है तो ऐसा नहीं कि बायो कॉन में वन लेक डल गया कि बायो कॉन में कित्ता डलेगा इसको ट्वंटी से डिवाइड किया 1000 को 50 शेर अब 50 इंटू में 337 जो भी अमांट होता वा इंवेस्ट हो गया 337 इंटू में 50 शेर वाई करने बायो कॉन की तो यह जो देट मींस अराउंड 16,000 तो बायो कॉन में 16,000 का इन्वेस्टमेंट तो 337 इंटू में 30 साइध 9000 ही ब्लोक हुआ अगर बायो कॉन में यहां तक का 75 या फिर यहां तक का 100 का तो आपको टैन क्वांटिटी सजेस्ट हुए 337 इंटू में सब्सक्राइब करें तो बिल्कुल भी ज़रुत नहीं पड़ेगी और अभी जैसे कुछ एक चीजे मैं आपको बता रहा हूंना लाइक सपोर्ट रेजिस्टेंस वगेरा इन चीजों के पर्टिकॉलर एक प्रॉपर सेशन है कन्वेंशनल पैटन ही एक्सपें करूंगा मौसम एक बात और बताओं आपको मज़ेदार को पाल की जो हम ट्रेड डिसकस कर रहे थे जिसमें हम मानके चल रहे थे ट्रेंड साइडवेज है वीकली टाइम फ्रेम पर यहां पर अब यह मोविंग अवरेज कैसे काम करता है अगर यही ट्रेड यहां से डाउन आए तो साइड लोगों अगर यहां से डाउन आ यह तो तेंड डाउन और ये अगर यहां जाकर और फिर हांती ने तो सफ़ूम्ग ली ट्रेंड डाउन मिले आपको स्ट्रॉः डं उपसी ट्रेड में आपको एक मज़ेदार बात और बताता हूं मैंने कहा कि यह वाला लेवल चल गया काफी टाइम लगा बढ़ चल गया फाइनली चाहे इतना ग्रेट ना हो अब सब लोगों को दीख रहा होगा कि जो हम ओरिजिन मार्किंग कर रहे थे इंफोसिस बगरा में ओरिजन तो यह है कि इससे बेस्ट कोई ट्रेडी नहीं होनी सी है यह औरिजन चाहे डिरेक्ले विक्टू विक कंसिडर करने इसको कि देखिए कभी जब एक्स्ट्रीम सेलिंग प्रेशर से प्राइस आती है ने इतना उपर जाके भी कि इसी औरीजन को हिट करती है और ओर इजन को हिट करके वापस से वही की वही पहुंच आती है कि यह पावर होती और इजन की देरे देरे सीखते जाएंगे भाविक ट्रेंड लाइन कैसे डरो करना एस सिक्षर ऑसह है कुछ भी डिवाइड नहीं करना यह मैंने बताए कि कुछ लोग यह कर देते हैं तो आप लोग ऐसा डिवाइड नहीं करें सक Pero नहीं करना तो बस उसके अक महलिए जो ट्रेड मिली उसमें इन्वेस्ट करें ऐसा डिवाइड नहीं करना कि इसको मैं क्रोस कर देता हूं कि यह आपको नहीं करना कि यह बिलकुल रन्वीर होगी इंट्राडे क्लास के लिए भी होगी जो डे बाइडे सीक रहे हैं वही कंसेट उस दिन काम में आएंगे जो आज मैंने आपको थोड़ा सा आइडिया बता है अग्रेसिवर कि प्राइज जो है इस लेवल से ऊपर चली जाए यूपील के अंदर में तो साइध हम कि अगर कुछ ऐसे जाकर आती हैं तो साइध यह लेवल सबसे बैस्ट होता यहां से आई है तो यह लेवल बैस्ट क्योंकि इसकी क्लोजिंग ऐसा नहीं कह सकते कि 125 पाली ने डेली को ब्रीज किया 125 पाला ही डेली के उपर में तो यह सारी चीज़े बहुत मैंटर करती है एक और बात बताओं क्या मैंटर करती है कि ट्रेडिंग इन दा जॉन के अभी सेक्टर वाले वीडियो में मैंने बताया था कि मैं कोई भी स्टोक देखता हूं तो सेक्टर देखना स्टार्ट करता हूं सेक्टर देखना पांइश शोटकक्ट कुछ भी आप कंट्रोल प्लस एफ से फ्री לנ मेंग में ले सक्ते सब्सक्राइब देखें कि अब यहां पे देखिए इस क्लास में मैंने यह कहा कि यह मतली का दिमांड जोन तब यह इसकी प्राइस काफी उपर थी कि यह मंसली का डिमांड जोन अमर राजा बैटरी में वीकली का ट्रेंड अपिसली अपी था कि बड़ साथ एडवांस ट्रेंड त्योरी जो पढ़ेंगे उसके कोडिंग लिए साइडवेज भी हो जाए अब मैंने यह कहा था क्लास के अंदर में यह वाला डिमांड जोन नहीं चलेगा और अभी पता है कि कुछ स्टुडेंट जो है ना गुरूप पर डिसकस कर रहे हैं कि अभी इसको बाई कलने हम राजा बैटरी को और वहीं लोग यहां पर भी इसको बोल रहे थे उन्होंने वो वीडियो नहीं देखा कुछ एक लोग हैंसे कि वीडियो नहीं देखा मैंने यह भी बता है क्यों नहीं चलेगा आपको रिमेंबर याद हो मैंने एक दिन चीज बताई थी क्यों कि यहां पर जो नेकि फ्रस्ट वाली लेगाउट च्प्लोजिव है क्यों क्योंकि वाली लेगा उठ तो ही हम कह सकते हैं यहां से इंबलेंस के बाद में एक अच्छी मूव आई है अब यह देखिए वीकली केंडल है तो आपको नहीं लगता है कि डेली का जो ओपनिंग और क्लोजिंग का डिफरेंस फाइप केंडल का वो यहां तक के लिमिटे मेंगे बेश बन गया डनीपर है कि जही कुछ भी निया डेली के ऊपर में अगर ऊस वीकली कैंडल का मैंने ब्रेक डाउन किया नहीं तो उपर वाली अंदर में तो बहुत कुछ है बट नीचे वाली केंडल पर डेली पर टोटल गार बेज यह रिया है उपर वाली पर ज़रूर एक स्ट्रोंग सी मूव दिखरीती जो की चल भी गई प्राइस अगेन इस बोटम पर यह यह भी चल गया फिर प्राइस से प्राइस से कंटीनियू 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 आरी और मैंने यह कहा था कि मैं एंट्री लोंगा इस लवल पर कुछ लोग आज भी ग्रूप पर डिसकस कर रहे थे कि इसको आज भाई कर लें अब यहां से जब-जब कोई भी डिमांड को हिट करेगा तो एक बार चलता हुआ दिखेगा क्योंकि जैसे इसने मंतली डिमांड को को हिट किया नहीं इस मंतली वाले लोकेशन को तो देखिए प्राइस एक बार यहां तक गई है कि यह मंतली की प्रॉक्सिमल लाइन कि यह डिस्टल लाइन कि मंतली को हिट करने के बाद में यह देखिए यह मंतली की प्रॉक्सिमल को हिट क्या प्राइस अप गई है अब और यजन अभी डाउनसेड में है प्राइज का उस पूरी मंतली की अब मूव का और अभी डाउनसेड में और उस ओरिजन को अच्छे साइडेंटिफाई करते हैं तो क्लियरली समझ में आता है कि यह रेड़ केंडल इस कंप्लीट मुव में एक सिंगर रेड़ केंडल भी कुछ कहना चाह रही है कि प्राइस यहां तक आके फिर अप गई है तो मेक शूर इसके नीचे हो कि बिलो 710 अब आप इसके अकोर्डिंगली स्टोप्लोस रखते ही यहां पर यह एंट्री कि अराउंड 750 कि और यह स्टोप्लोस अब मेरा स्टोप्लोस इसके नीचे ही होगा कि तो है तो है मैं टार्गेट साइध बड़ा देख रहा हूंगा तो हैं तो इन चीजों को बहुत बड़ा रोल कि यह जो केंडल है फर्स्ट वाली यहां पर है सेकेंड वाली यहां पर आँ यहां अ मेर्हेशा नहीं कर सकते हैं कि यह यह जो मैं मैं बताया कि इस कंप्लीट मों में एक ही रैड गैंडल यह मैं और एक्स्प्लेइन करूंगा आने वाले टाइम पे अभी एक ऐसे एक जैंपल मैंने आपको डिसकस कर दिया कि हम राजा बैटरी का को कि काभी पुराने लोग भी रिकोर्डिंग देख रहे हैं तो उन लोगों को एक बार वापस से रिवाइज हो जाए जो बाते मैंने बोली थी ताकि वह लोग कंशूज नहों बैसिकली क्यों एक लेवल एक रीजन यह भी है कि यहां पर क्यों अग्रेसिव एंट्री नहीं रहें सब में तो कैसे ले सकते हैं प्राइस बहुत स्ट्रोंग ली इस एरिया से रेक्ट हो एड़ी जो कि क्वर्टरली का एरिया है मंतली के पर पर पानटाय जोन है इस वाले धाली जोन चारी है परईज अगर इससे ही ना होके आ रही होती तो सदे हम अग्रेश्वदी प्ले कड़े यह बांप अभी से हटोके आ रही है और मुझे तो संसुonne के अंदर में भी यह गार्वेज सा दिख रहा है इस मंतली में भी आप देखेंगे कैसा गार्वेज है कि अब ट्राइ किया जा सकता है बाकि सब ठीक है त्रेड में कोई इश्यों नहीं है कि तो यह जो कंशेप्ट इस पूरी मूव के अंदर में कि एक ही बेस केंडल रैड होना तो उसका बोटम को कंसिडर करना इसके बहुत सारे एक्जम्पल बताऊंगा आने वाली क्लासिज में आपको कि यह एक्जेक्ली बंधन बैंक और इजन आलसो डू अब मैंने जिसे बता है ने बायो कॉन वाल एक्जम्पल अब लोगों के लिए यह लेवल चल रहा है जो कि उनको इजिली आइडेंटिफाई होगा इसी में खुश हो रहे हैं यह चल रहा है और यह नहीं चलता तो खुश नहीं होते हैं अब खुशी मिलती तब है जब एक अच्छे लेवल में और फिर प्राइस वहां से चले यह तो कभी चल रहें कभी नहीं चल रहे हैं 5050 यह तो एक अच्छे टेडर का गेम नहीं है यह अच्छे टेडर का खेल नहीं खेल रहे हैं इस टाइप के लेवल पे जो लोग सब्सक्राइब भी हुई तो एक तो यह ओरिजन एक प्रिजन अच्छे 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 होगी यहां पर और स्टोपलोस यहां पर नहीं स्टोपलोस होगा इस लाइन के नीचे क्यों विकोज अगर परिज डाउन से आ रही है ने तो मैं थोड़ी एंट्री को डाउन कर लूंगा वह कोई एश्यू नहीं है एक तो मैंने औरिजन को कैप्टर किया है बट आज वेल अज मैं चाहता हूं कि एक मुझे थोड़ा सा सब्वोर्ट दूसरे स्रीकृष्णा का भी मिल जाए मतलब यह है नेक्स्ट डिमांड जोन की प्रॉक्सीमल लाइन इस वाले की तो डिश्टल लाइन यहां तक ही है यहां तक यह नेक्स्ट वाले की डिमांड जोन की प्रॉक्सिमल लाइन अब मैंने क्या क्या मैं चाहता हूं इन स्रीकृष्णा का थोड़ा सा सपोर्ट में जए तो बिलो टू-44 हलका सा डाउन साइड में मैंने स्टॉप लो पढ़ना पड़े और चाहें ट्री मिस हो तो हो कोई श्यू नहीं है ना मेरे पास में ट्रेड की कमी जो मैं आपको डबलू एटेट बता रहा हूं इन स्टॉक्स में मेरे पास में इतनी डबलू आटी एम आटी डी एटी हैटी स्कैल्पिंग के परपस से भर भर के ट्रेड पढ़ी है मेरे पास में तो कि मैं उनको सारीयों को रेगुलर देख रहा हूं हर एक ट्रेड को कि अगर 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 के सारे स्टोक्स आप लोग इतने डिसकस कर रहे हो हम नहीं कर सकते वो पे यह आप अपना व्यू बनाई वो मेंटर से डिसकस किजी मेरा वीव ले के आप क्या करेंगे pack मूंन क्लास्ति के बाद मी आप किस्या क्लास्ति क्लास्ः लेके क्लास्ति RX करेंकट इस्टोक सचर्ट से लेकर कि रहां सब्सक्ति रहूं उसके उपर में देता रहूं बट फिर मुझे वो टाइम नहीं मिलेगा कि मां आप लोगों को एक अच्छा नोलेज रिलिवर कर सकूँ को और अच्छा को यह अच्छा रहा है इस वाले लेवल में इस वाले लेवल में बसक्राइशन चल रहा है जिस दिन ब्रेक आउट आएगा बहुत स्ट्रोंग केंडल बनेगी और मैंने आपको बताया था कि यह लवल एजट्रैप काम करते हैं कि कि क्लास में आप इसे समझेंगे इसलिए मैंने यह भी लिखा था कि 147 से 145 आया मैंडम वाई चांस तो और वाई किया सकता है यहां से हो सकता है कि एक ऐसी लोव मनें और फिर उसके बाद में एक बहुत स्ट्रोंग अप मूव आए बिल्कुल पॉसिबल ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है जील के अंदर में भी कुछ भी एक परशंट भी मंतली के डिमांड जोन में सपोर्ट कर रहा है मंतली के डिमांड जोन से प्राइस सल रही है जील के अंदर में किप एज वल अच मिडिया का सपोर्ट यह ने बताया ने कि अब हरत इक सच्ट को आप एक स्प्लेंड करवाएंगे तो मैं उस स्टॉक को एक स्प्लेंड करने में सेक्टर का सपोर्ट बोल लूगा शेक्टर की क्लास हुई नहीं है आप बोलेंगे थोड़ाrit वसा से ओबर किसी स्टॉक में और यह अगर स्टॉक बाई चांस 164 इस गैप के अराउंड आता है मतलब इस पूरी मूव के अंदर में एक ही यह ग्रीन रेड केंडल यहां पर है तो मैं डबल से बाई करूंगा इसको पहले बदा दूंग अब यह यह नहीं चला पैटर्न और यहां तक आया तो मैं इस डबल से बाई करूंगा और टार्गेट मेरा बहुत बड़ा इसमें बहुत ज्यादा बड़ा कि अग्षा कि अग्याइज जो पड़ाया है आज उसके उपर में फोकस करें आप लोग मिलते हैं मंदे को कुछ नया सीखने के लिए तब तक के लिए सुबरात्री करुनाई टेक केर बाई शी ओन मंडे